बोलो श्री Prannath प्यारे की, बोलो श्री Satguru महाराज की। बात तब की मन में रहे, मैं जाऊं कच्छ में, तहाँ जाए के खोज करूं, पाऊं परमेश्वर तिन से, पाऊं परमेश्वर तिन। घर में खटपट रहे, मन में रहे वैराग। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। प्राणधार सुंदर साथ जी एवं धर्म प्रेमी सज्जन वृंद, कल की चर्चा में हमने संक्षिप्त में ब्रज, रास तथा मोहम्मद साहब की बीतक को सुना। तत्पश्चात श्री देवचंद्र जी के जन्म से संबंधित तथा श्री देवचंद्र जी जिनके अंदर देवापि का जीव है, उसके द्वारा की गई तपस्या से संबंधित चर्चा सुनी और यह सुना कि किस तरह से 11 वर्ष की अल्प आयु में उनके हृदय में अध्यात्म जगत के मूल प्रश्न उठते हैं और उन प्रश्नों के समाधान को पाने के लिए अपनी तरफ से वो प्रयास करते हैं और उसी प्रयास के क्रम में देवचंद्र जी कच्छ जाना चाहते हैं, क्योंकि एक बार वो जाकर आ चुके हैं और कच्छ में उन्होंने देखा कि वहाँ पर मंदिर बहुत हैं और जहाँ मंदिर की अधिकता है वहाँ पर साधु संत भी बहुत सारे हैं। तो उन्होंने सोचा कि अगर मैं कच्छ जाऊँ तो हो सकता है कि किसी साधु संत के द्वारा अथवा अगर कोई मुझे ऐसा सच्चा Satguru मिल जाए जिसके द्वारा मेरे इन प्रश्नों का, मेरे इन शंकाओं का समाधान हो सके। इसलिए अब कच्छ से आने के बाद भी देवचंद्र जी के मन में वही कौतूहलता बनी हुई है कि कब मैं घर से निकलकर चला जाऊं, कब मुझे ऐसा अवसर मिले कि मैं अपनी आत्मा के प्रियतम के विषय में जान सकूं, उसे पा सकूं। इसलिए अब आगे श्री लालदास जी कहते हैं, घर में खटपट रहे, मन में रहे वैराग।
घर वालों के साथ में, अर्थात उनके माता-पिता, उनके साथ में किसी न किसी बात को लेकर के खटपट बना रहता है। खटपट बनने का मतलब है कि देवचंद्र जी की जैसी इच्छा है अध्यात्म की दिशा में, उस विषय में कोई भी सहायता प्रदान नहीं कर रहा है। माता-पिता की इच्छा सामान्य रूप में माता-पिता की, सिर्फ देवचंद्र जी के माता-पिता की बात नहीं कर रहे हैं, जितने भी माता-पिता इस संसार में हैं, सब लोग यही चाहते हैं कि हमारा बेटा अथवा हमारी जो संतान है वो माया में अच्छा काम करने लग जाए, अच्छा कमाने लग जाए और भविष्य में अर्थात हमारे बुढ़ापे में जाकर के हमारी सेवा करे। निन्यानबे प्रतिशत से अधिक माता-पिताओं की यही इच्छा होती है। कोई विरला होता है जो अपने बच्चों को, अपनी संतान को अध्यात्म की तरफ अग्रसर होने के लिए प्रेरित करते हैं। बुद्ध की कहानी तो सबको पसंद होती है, लेकिन कोई भी माँ अपने बच्चे को, अपने बालक को बुद्ध बनाना नहीं चाहती है, अथवा कोई भी पिता अपने बालक को बुद्ध बनाना नहीं चाहते हैं। महापुरुष सबको पसंद है, बस शर्त यह है कि वो किसी दूसरे के घर में हो। अपने घर में अगर कोई महात्मा बनता है तो उनको लगता है कि हमारा तो संसार ही लुट गया। इसलिए कुंवर बाई और मतु मेहता दोनों देवचंद्र जी की भक्ति भाव को देख करके सोचते हैं कि ये तो शायद विरक्त हो जाएगा, संन्यासी हो जाएगा, महात्मा हो जाएगा। इसलिए वो इस बात का विरोध करते हैं और देवचंद्र जी उनकी बात का विरोध करते हैं, जिसको श्री लालदास जी ने कहा, घर में खटपट रहे, मन में रहे वैराग। श्री देवचंद्र जी के मन में वैराग्य है। वैराग्य किसे कहते हैं? बोलचाल की भाषा में अगर कहें तो राग से वैर हो जाने को वैराग्य कहा जाता है। राग अर्थात जो भी संसारिक सुख हमें पसंद है उससे वैर हो जाना, अर्थात उससे विरोध हो जाना, उसको वैराग्य कहा जाता है। और अगर वैराग्य की दार्शनिक परिभाषा देखें तो योग दर्शन के अनुसार, योग दर्शन में पतंजलि मुनि कहते हैं, दृष्टा अनुश्रविक विषय वतृष्णस्य वशीकार संज्ञा वैराग्यम। इसका अर्थ क्या है कि दृष्टा देखे हुए और सुने हुए, दोनों इंद्रियों के माध्यम से जिस किसी पदार्थ की लालसा होती है, इच्छा होती है, उन इच्छाओं को वश में करने का नाम वैराग्य है। क्योंकि किसी भी लालच की शुरुआत आंख और कान से होती है। जैसे एक बार के लिए हमने किसी पदार्थ का स्वाद ले रखा है, वैसे तो स्वाद जिह्वा का विषय है, लेकिन दोबारा उस पदार्थ के विषय में लालच कब आएगी? मान लीजिए किसी के मन में किसी ने जलेबी का स्वाद ले रखा है कभी और उसको वो पसंद आया, तो दोबारा उसकी लालसा कब होगी? या तो जलेबी को देखेगा या फिर कोई उसके सामने जलेबी की बात करेगा। तो देख करके, सुन करके जिस किसी पदार्थ के अथवा जिस किसी सुख की लालसा होती है, उस लालसा को, उस लालच को वश में करने का नाम वैराग्य है। अब देवचंद्र जी के मन में भी वैराग्य है। उनके अंदर संसारिक वस्तुओं की, संसारिक विषयों के सुख की कोई भी लालसा नहीं है, जिसको वैराग्य कहा गया है। कहते हैं दुनी से वैर रहे उन्हें देखे लगे आग। अब दुनिया वालों से वैर रहता है। वैर रहने का मतलब दुश्मनी। जैसे किसी दुश्मन को देखते ही जिसके साथ दुश्मनी होती है वह अगर हमारे सामने आ जाता है तो हम कहते हैं कि हमारे तन बदन में इसको देख करके आग लग जाती है। वैसे ही जो कोई भी माया की बात करता है, जो कोई भी भौतिक सुख सुविधाओं की बात करता है, तो देवचंद्र जी को लगता है कि ये मेरा वैरी है, ये मेरा दुश्मन है, और फिर उनको देखते ही देवचंद्र जी के हृदय में आग लग जाती है। अब घर वालों ने बहुत अधिक सिखापन दी, माता पिता दोनों, शायद रिश्तेदारों ने भी दिया होगा कि तुम क्या इस उम्र में वैरागी बन करके घूम रहे हो, क्योंकि लोगों को लगता है संसार में कि आध्यात्मिक दिशा में आगे बढ़ने के लिए एक निश्चित उम्र का पड़ाव पार करना आवश्यक है। लोग सोचते हैं जब कोई बालक जन्म लेता है तो किशोर अवस्था होने तक सभी लोग कहते हैं कि ये तो इसकी खेलने खाने की उम्र है, खेलने कूदने की उम्र है। उसके कुछ समय के बाद में जब वह किशोर बन जाता है तो कहते हैं कि ये तो अभी तो इसकी नौकरी करने की और भौतिक सुख सुविधा भोगने की उम्र है। फिर जब अधेड़ हो जाता है तो लगता है कि बस अब घर में बच्चे हैं हमारे, तो उनको संभालने की जिम्मेदारी है। और उसके बाद जब बूढ़े हो जाते हैं, जब वृद्ध हो जाते हैं, तो लगता है कि अच्छा अब धर्म करना चाहिए, अब हमें आध्यात्मिक जीवन अपनानी चाहिए। लेकिन उस अवस्था में एक उम्र के पड़ाव को पार करने के पश्चात अगर हम ध्यान में बैठना चाहें तब भी नहीं बैठा जाता। कहते हैं घुटने जवाब दे जाते हैं, कमर गर्दन जवाब दे जाती है, ढंग से नहीं बैठा जाता। अगर हम चाहें कि हम आध्यात्मिक ग्रंथों का स्वाध्याय कर सकें, आंखें जवाब दे जाती है, ढंग से दिखाई नहीं पड़ता तो पढ़ेंगे कैसे। अगर हम चाहें कि हम सेवा कर लें भौतिक शारीरिक रूप से, तो शारीरिक सेवा करने के लिए, श्रम करने के लिए भी शरीर में ताकत होनी आवश्यक है, तो वो भी नहीं हो पाती है। तो उम्र के एक पड़ाव में पहुंचने के बाद में हमसे कुछ हो नहीं पाता है और हम सोचते हैं कि हमारे मनुष्य जीवन का जो सबसे महत्वपूर्ण काम है वो हम तब करेंगे जब हम शारीरिक दृष्टि से सबसे अधिक दुर्-, दुर्बल हो जाते हैं। और ये भी ज़रूरी नहीं है कि उस अवस्था तक भी कोई पहुंच पाए, क्योंकि वाणी का कथन है, पाँव पलक का नहीं भरोसा तो भी सिर सर्जन को न देवे। एक बार क्या हुआ कि नारद जी विष्णु भगवान को कहते हैं कि भगवान, आपके बहुत सारे भक्त हैं जो आपको देखना चाहते हैं, आपको पाना चाहते हैं, आप चाहें तो उनको अपने पास बुला सकते हैं, आप उन्हें बुलाते क्यों नहीं हैं? संसार में सब लोग कितने दुखी हैं, आप उनको बुला लीजिए। तो विष्णु भगवान ने कहा कि नहीं नारद, कोई मेरे पास आना नहीं चाहता है। तुम्हें लगता है कि वो दुखी हैं और मेरे पास आना चाहते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। नारद जी ने कहा कि नहीं भगवान, ऐसा कैसे हो सकता है? मैं प्रतिदिन पृथ्वी लोक में जाता हूँ, सबकी स्थिति देखता हूँ, सब लोग ये कह रहे होते हैं कि हे भगवान उठा ले, ऐसे ज़िंदगी से तो हमें अपने पास बुला ले, तो सब लोग चाहते हैं आपके पास आना। विष्णु भगवान ने कहा कि नारद, मैं तुम्हें एक अधिकार देता हूँ कि तुम पृथ्वी लोक पे जाओ, जाकर के पूछो और जो मेरे पास आना चाहे उसको तुम ले करके आओ, मैं तुम्हें अधिकार देता हूँ। नारद जी गए। जैसे ही पृथ्वी लोक पर पहुँचते हैं, सबसे पहले जो उन्हें व्यक्ति मिला वो प्रार्थना कर रहा था भगवान के सामने कि हे भगवान, इतनी तकलीफ है जीवन में, ऐसे जीवन से तो मर जाना ही बेहतर है, तुम मुझे अपने पास बुला ले। नारद जी पहुंच गए बुलाने के लिए, तो कहा कि चलो भगवान ने तुम्हें बुलाया है। कहते सभी हैं अपने जीवा से कि हे भगवान मुझे अपने पास बुला ले, लेकिन जाना कोई चाहता नहीं है। उसने कहा कि नहीं नहीं, मैं तो थोड़ा दुखी होकर के, संसार से दुखी था इसलिए मैं परेशान था, तो मैं ऐसा बोल रहा था, वैसे मैं मरना नहीं चाहता हूँ अभी, क्योंकि अभी तो मैंने दुनिया देखी नहीं, अभी तो मैं किशोर हूँ, अभी तो मैंने दुनिया के सुखों को भोगा ही नहीं, तो अभी मैं नहीं आऊँगा। आप अगर ले जाना चाहते हैं मुझे तो कुछ समय के बाद में आ जाइए। नारद जी लौट करके गए। कुछ समय के बाद लौट करके आते हैं तो वो व्यक्ति अब अधेड़ हो चुका है, क्योंकि नारद जी का जो कुछ समय है धरती में तो बहुत अधिक समय बीत चुका है। वो व्यक्ति अधेड़ हो चुका है, उसका विवाह भी हो, हो चुका है और उसके बच्चे हैं घर में खेल रहे हैं।
उसने कहा कि अच्छा ठीक है, अब तो तुमने, नारद जी ने कहा कि अब तो तुमने संसारिक सुख भी भोग लिया है, अब चलो। तो वो व्यक्ति कहता है कि नहीं, अभी तो मेरे बच्चे छोटे छोटे हैं, इनकी शादी नहीं हुई, अभी तो मैंने नाती पोतों का मुंह नहीं देखा है, तो अभी मैं नहीं आऊँगा, आप कुछ समय के बाद आइए। नारद जी कुछ समय के बाद आते हैं तो देखते हैं कि अब वो जो उसके बेटे थे उनकी भी शादी हो चुकी है, घर में उनके भी छोटे छोटे बच्चे हैं। तो नारद जी ने कहा कि अच्छा अब तुमने पोतों का मुंह भी देख लिया है, अब चलो। तो उस व्यक्ति ने कहा कि देखिए नारद जी, मेरी जो बहुएं हैं वो लापरवाह है, घर का दरवाज़ा खुला छोड़ करके चले जाते हैं। अगर कोई जैसे घर में कुत्ता रखा हुआ है, कुत्ता पाला हुआ है, वो अगर मेरे बच्चों को काट दे, कोई सांप वगैरह काट दे, तो उनकी देखभाल कौन करेगा, इनकी देखभाल करने वाला कोई नहीं है, इसलिए आप कुछ समय के बाद आइए। फिर नारद जी गए, कुछ समय के बाद आते हैं तो देखते हैं वहाँ पर वो व्यक्ति है नहीं। ध्यान दृष्टि से देखा तो उसके अंदर की जो चेतना थी, उसका जो जीव था, वो एक बैल की योनि में पहुंचा है और वो बैल उसी घर के आंगन में खूंटे से बंधा हुआ है। तो अब उस बैल को कहते हैं कि अब तो तुम्हारा मनुष्य जीवन भी समाप्त हो गया है, अब तुम बैल की योनि में हो, अब तो चलो। उस बैल ने कहा कि नहीं, जो मेरा दूसरा जोड़ा है, क्योंकि हल चलाने में दो बैल लगते हैं एक जोड़े में, तो उस बैल ने कहा कि मेरा जो दूसरा जोड़ा है वो आलसी है, अगर मैं भी चला जाऊंगा तो जिम्मेदारी पूर्वक काम कौन करेगा, मेरे घर की जिम्मेदारी कौन उठाएगा, इसलिए आप कुछ समय के बाद आइए। कुछ समय के बाद आए, अब चूंकि बैल की आयु कम होती है, अब वो बैल भी समाप्त हो चुका है। अब उन्होंने ध्यान से देखा, ध्यान दृष्टि से तो पता चला कि वो उस कुत्ते की योनि में गया है और कुत्ता भी उसी घर में बंधा हुआ है। अब कहते हैं कि अब तो चलो, अब तो तुम कुत्ते की योनि में हो। तो उस कुत्ते के अंदर वाले जीव ने कहा कि देखिए, मेरे घर का दरवाज़ा कभी खुला रहता है तो चोर उचक्कों से मेरे घर की रखवाली कौन करेगा, इसलिए आप कुछ समय के बाद आइए। नारद जी कुछ समय के बाद आते हैं तो देखते हैं कि अब वो कुत्ता भी नहीं है। ध्यान दृष्टि से देखा तो पता चला कि एक गंदे से नाले में, घर के पास में एक गंदा सा नाला है और उस नाले में एक मेढक की योनि में है। अब मेढक तो ना घर की रक्षा कर सकता है ना खेती कर सकता है। नारद जी ने कहा कि अब तो तुम कुछ नहीं कर सकते, अब तो चलो अपने परिवार के लिए तो तुम कुछ नहीं कर सकते। अब मेढक ने गुस्से में टर्राया और नारद जी को कहा कि पूरी दुनिया में इतने सारे लोग हैं और तुम्हें सिर्फ मैं ही मिला हूँ, कम से कम इस घर के सामने रह करके मैं अपने संतान को, अपने बच्चों को, अपने नाती पोतों को आते जाते देख करके खुश तो हो सकता हूँ।
तो जीवन का कोई भरोसा नहीं है। एक योनि से जीव दूसरी योनि में आता जाता रहता है, चौरासी लाख जन्मों के चक्र में भटकता है, लेकिन उसके बाद भी वह यह स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं होता है कि इस ये जो मानव जीवन है इसको हमें उस परब्रह्म की प्राप्ति में लगाना है। यक्ष युधिष्ठिर संवाद में प्रश्न आता है कि यक्ष ने युधिष्ठिर को पूछा था कि दुनिया का सबसे बड़ा आश्चर्य कौन सा है? तो युधिष्ठिर ने कहा कि सभी लोग ये देखते हैं कि जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्यु निश्चित है और मरने वाले को दोबारा जन्म लेना पड़ता है, लेकिन फिर भी सभी मनुष्य व्यवहार इस तरह से करते हैं कि संपूर्ण पृथ्वी की जिम्मेदारी उनकी हो और वो हमेशा इस संसार में रहने वाले हों, अपने परलोक की वह चिंता नहीं करते। ये सबसे बड़ा आश्चर्य है। तो वैसी ही घटना देवचंद्र जी के साथ भी हो रही है। सभी लोग उनको समझाते हैं कि अभी तो तुम किशोर हो, इसलिए तुम्हें किशोर अवस्था में भोगने वाले सुखों का तुम्हें भोग करना चाहिए, तुम्हें इस तरह से भक्ति में धर्म के तरफ नहीं मुड़ना चाहिए। लेकिन उनको सिखापन देते देते सब लोग थक गए। देवचंद्र जी तो अंदर से निश्चय बना चुके हैं कि मुझे मेरे लक्ष्य की प्राप्ति करनी है, मेरे परब्रह्म मेरे प्रियतम को अपने हृदय में बसाना है, उनको जानना है। तो इसलिए उन्होंने निश्चय कर लिया है कि मैं विदेश जाऊंगा और वहाँ जा कर के, विदेश का मतलब यह है कि पहले आज की तरह ये विशाल राष्ट्र नहीं था। आज के भारतवर्ष की स्थापना तो स्वतंत्रता के बाद हुई है। आज से लगभग सौ डेढ़ सौ साल पहले भी छोटे-छोटे राज्य रजवाड़े हुआ करते थे और अपने राज्य को देश की संज्ञा देते थे और उस छोटे से राज्य के बाहर की जो सीमा है वो विदेश कहलाती थी। तो देवचंद्र जी चाहते हैं कि मारवाड़ से, उमरकोट से कहीं दूर जाएं। उनके नज़र में अभी कच्छ है कि मैं कच्छ जाऊं और वहां जाकर के खोज करूं और कोई मुझे उपदेश दे दे, कोई मुझे ज्ञान दे दे। अब सबसे पूछते फिरते हैं कि कोई तो मुझे दूसरी जगह जाने का, विदेश जाने का रास्ता बता दे। और ऐसे समय में एक अवसर उनके हाथ लगती है कि उमरकट का जो राजा था, उस राजा के बेटे की अर्थात राजकुमार की शादी होनी थी, उसका विवाह होना था। और उस समय आज से तीन चार सौ साल पहले, जैसे मैंने पहले ही कहा कि छोटे-छोटे राजा और छोटे-छोटे रजवाड़े हुआ करते थे, तो उनके पास सेना भी इतनी अधिक नहीं होती थी, सौ, दो सौ, चार सौ या ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ, हज़ार लोगों की टुकड़ी होती थी। अगर कोई बड़ा राजा होगा आज के ज़माने में समझ समझें तो अगर कोई प्रदेश का मालिक होगा तो उसके पास थोड़ी बड़ी सेना होती थी। तो कोई व्यक्ति सौ दो सौ लोगों की टुकड़ी लेकर के और बारात लेकर के जाना है और फिर वापस आना है, और उस समय में लुटेरों का, चोर डाकुओं का भय हुआ करता था। 200 लोग कोई बहुत ज़्यादा नहीं होते, छापामार युद्ध करने वाले जो डाकू लुटेरे होते थे वो आक्रमण कर देते थे और आक्रमण करके कभी-कभी ऐसी दुर्घटना में राजकुमार अथवा जो भी दूल्हा होता था उसकी जान भी चली जाती थी। तो इसलिए उस समय ये एक प्रचलन बन गया था कि राजकुमार के स्थान में उसका तलवार प्रतिनिधि बन करके तलवार को लेकर जाया जाता था और उस तलवार के साथ में विधिवत कन्या का विवाह होता था और कन्या राजा के यहाँ पर आती थी, अपने ससुराल आती थी और ससुराल आने के बाद फिर से राजकुमार के साथ में अथवा जो भी दुल्हा होता था उसके साथ में पुनः विवाह होता था, जिसको खांडा विवाह कहा जाता है। तो खांडा विवाह करने के लिए उमरकोट के राजा ने अपने सैनिकों को तैयार किया और मंत्री वगैरह को तैयार किया हुआ था। देवचंद्र जी को जैसे ही ये सूचना मिली तो वो पहुँचे वहाँ के मंत्री के साथ में, वजीर के पास में, और वहाँ जाकर के पूछते हैं कि आप लोग जा रहे हैं तो क्या मैं भी आप लोगों के साथ चल सकता हूँ? वजीर ने कहा कि आपके पास सवारी कौन सी है? देवचंद्र जी ने कहा कि सवारी तो कुछ है नहीं, मैं आपके पीछे पीछे आपके साथ साथ पैदल आ जाऊँगा। तो वजीर ने कहा कि नहीं, ऐसा कैसे संभव हो सकता है? असवारी के साथ में, घुड़सवार लोगों के साथ में पैदल चलना तो किसी भी तरह से संभव नहीं है, वो भी पूरी रात की यात्रा है। वो तो थोड़ी देर में पाँच मिनट में वो व्यक्ति जो पैदल चल रहा होगा थक कर के पीछे छूट जाएगा। तो वजीर ने मना किया, कहा कि आप हमारे साथ नहीं चल सकते। देवचंद्र जी कुछ पल के लिए उदास हो गए, वहाँ से वापस लौटे, लेकिन फिर सोचते हैं चूंकि उनके अंदर दृढ़ निश्चय था कि मुझे किसी भी तरह से परब्रह्म की खोज करनी है, उन्होंने सोचा कि ये मुझे अपने साथ तो लेकर नहीं चल सकते, लेकिन मुझे अपने पीछे पीछे आने से तो रोक नहीं सकते, इसलिए मैं जा कर के तैयार हो जाता हूँ। जैसे ही ये लोग निकलेंगे इनके पद चिन्हों का पीछा करते करते, अर्थात इनके जो कदमों से, पैर से बने हुए जो चिन्ह होंगे रेतीली जगह पर, उन चिन्हों का पीछा करते करते मैं चला जाऊंगा। तो जो दिन निश्चित था बारात निकलने का, देवचंद्र जी ने अपने लिए आवश्यक सामग्री की गठरी तैयार की। उन्होंने सोचा कि हो सकता है चोर उचक्के मिले, उसके लिए एक छोटी सी कटार भी रख ली, तलवार रख ली। फिर खाने पीने की जो आवश्यक वस्तुएं हैं, पकाने की, पकाने के जो बर्तन हैं, उन सबको लेकर के एक गठरी तैयार की और उसके बाद अब पूरी तरह से तैयार होकर के बैठे हैं। चूँकि रेगिस्तान में रेतीली जगह पे दिन में धूप के कारण अत्यधिक गर्मी होती है, धूप के तपन से, इसलिए रात को बारात चलना निश्चित हुआ था। इसलिए देवचंद्र जी अब शाम के समय में प्रतीक्षा कर रहे हैं कि कब बारात निकलेगी और मैं इनके पीछे पीछे चला जाऊं। अब उधर निश्चित समय में बारात, बाराती निकले।
अब घोड़ों की पदचाप सुनाई पड़ रही है, धूल उड़ती हुई दिखाई पड़ रही है, लेकिन संयोग ऐसा हुआ कि देवचंद्र जी के माता पिता घर के दरवाजे पर बैठ कर के बात करने लग गए। अब उनको बात करते करते अब हट, काफ़ी देर हो गई, हट नहीं रहे हैं। देवचंद्र जी सोच रहे हैं कि ये लोग कब हटें और कब मैं नौ दो ग्यारह हो जाऊं। कुछ देर की प्रतीक्षा के बाद माता पिता दोनों अपने अपने काम में लग गए और देवचंद्र जी अब उन बारातियों के पीछे पीछे घर से भाग करके निकल गए। कुछ दूर तक तो उन्होंने उड़ती हुई धूल को देख करके देवचंद्र जी चलते रहे, लेकिन रेगिस्तान में क्या होता है, अब रात होने के बाद हवा और तेज हो जाती है और रेतीली जगह पे हवा से एक जगह की रेत उड़ा करके जो पद चिन्ह बने हुए होते हैं उसको भी ढक देती है। तो रेती के कारण पद चिन्ह अब ढक चुके हैं। देवचंद्र जी अपनी इस पूरे सामर्थ्य के साथ चलते जा रहे हैं, अंदाज के हिसाब से, अनुमान के आधार पर चलते जा रहे हैं और चलते चलते अब थक चुके हैं। आप सबको पता है कि अगर आप तीव्र गति से चलते हैं तो कुछ समय के बाद में ज़बरदस्ती चलेंगे तो पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है वात दोष के कारण। अब कुछ समय के बाद देवचंद्र जी सोचते हैं कि अगर कोई चोर उचक्का आ गया तो इस चीज़ का डर भी है। और जब भी मनुष्य डरता है तो डर की अवस्था में उसकी, उसके शरीर के साथ में एक रासायनिक प्रक्रिया होती है, केमिकल रिएक्शन होता है, जिसके कारण स्वभावतः वात दोष और अधिक बढ़ जाता है। पेट में कोई भी सामान्य जो छोटा बच्चा होगा, छोटा बच्चा जब डरता है तो कहता है कि मेरे पेट में दर्द हो रहा है। अगर अचानक से चौंकता है तो उसके पेट में दर्द होने लगता है। उसके पीछे कारण ये है, शरीर की एक रासायनिक प्रक्रिया। अब देवचंद्र जी एक तो थोड़ा सा डर भी है उनको कि चोर उचक्के कोई ना आ जाए, और दूसरा तीव्र गति से चलते जा रहे हैं तो पेट में थोड़ा थोड़ा दर्द भी हो रहा है। और ऐसी अवस्था में अचानक सामने से एक आकृति दिखाई पड़ती है कि कोई चलते हुए आ रहा है। दूर से जैसे ही उन्होंने देखा तो सबसे पहले नकारात्मकता, सामान्य रूप से नकारात्मकता ही मनुष्य के मस्तिष्क पे आती है। तो उन्होंने सोचा कि कोई चोर हो सकता है। अब देखने में भी आकृति कैसी लग रही थी, उस आकृति का वर्णन करते हुए श्री लालदास जी कहते हैं कि ए भेष सिपाही का कमर कटारी तलवार, मोह दाढ़ी हाथ बरछी, ऐसो वेश ल्यावनहार। वैसे तो सिपाही के जैसा वेश था, लेकिन वेशभूषा से तो सिपाही और चोर का आंकलन नहीं किया जा सकता है। चोर के पास भी हथियार होता है।
और इतनी रात को अकेले कोई सिपाही चलता नहीं है। ये सामान्य रूप में सोच करके देवचंद्र जी के मन में एक डर और अधिक बढ़ गया। अब वो स्वरूप जैसे ही पास में आया और आते ही सबसे पहला आदेश ये दे दिया कि ये बालक, तुम्हारे हाथ में जो तलवार है वो मुझे दे दो। अब देवचंद्र जी ने सोचा कि तलवार तो ले लिया, अब कहते हैं कि ये चोर मोको मारेगा नहीं बचने का ठौर। ये तो सबसे पहले तलवार ही मांग रहा है ताकि मैं इस पर प्रहार ना कर दूं। तलवार तो मैंने इसलिए रखा था कि मैं चोर उचक्के से अपनी हिफाजत कर सकूं, रक्षा कर सकूं। अब तलवार ही पहले मांग रहा है, अब समझ में नहीं आ रहा है कि ये चोर है या सिपाही है, लेकिन अगर तलवार मैं देता हूं तो भी संकट, नहीं देता हूं तो भी संकट। लेकिन हार करके उन्हें तलवार देनी पड़ी। उन्होंने तलवार दिया। तलवार देने के बाद कहते हैं कि ये जो गठरी तूने पकड़ रखी है वो भी तू दे दे। अब तलवार भी ले ली, गठरी भी ले ली, तो उनको लगा कि ये वास्तव में चोर है, मेरी गठरी, मेरे पास जो संपत्ति है वो भी ले ली। अब देवचंद्र जी सोचते हैं कि ये चोर मुझे मार डालेगा। कहते हैं ये चोर मोको मारेगा, नहीं बचने का ठौर, बचने की कोई जगह नहीं है। अब देवचंद्र जी को उस स्वरूप ने कहा कि तुम एक पिछोरी अपनी जो थी वो बिछा दी उस रेतीली जमीन पे और कहा कि तू यहाँ पर लेट जा। अब ऐसी अवस्था में कोई भी होगा वो कहेगा कि मुझे लेटा करके अब तो मारने जा रहा है, मेरे ऊपर प्रहार करने जा रहा है। अब देवचंद्र जी के पास कोई चारा नहीं था, वो लेट गए। जैसे देवचंद्र जी लेटे तो उस स्वरूप ने, उस सिपाही के वेश वाले स्वरूप ने एक उनके हाथ में जो बर्छी थी, जो भाला था, उस भाले का सहारा लेकर के देवचंद्र जी की जांघ के मूल में अपने पैर से दबाव दिया, थोड़ा सा दबाया। तो कुछ समय के बाद में देवचंद्र जी को पूछा कि तुम्हारा जो पेट का दर्द है वो कैसा है? तो देवचंद्र जी ने कहा कि कुछ हल्का हो गया है। अब उसी तरह से दूसरे पैर के जांघ के मूल में भी उसी तरह से उन्होंने दबाव दिया और पूछा कि अब कैसा है? तो देवचंद्र जी ने कहा कि अब मैं पूरी तरह से ठीक हूँ। चूंकि वात दोष हुआ था देवचंद्र जी को, और उस स्थान पे जांघ के मूल में एक एक्यूप्रेशर का बिंदु होता है जिसको, जिस पर दबाव देने से वात दोष समाप्त हो जाता है। वो तो एक कारज कारण है, अन्यथा राज्य के लिए तो ये सब करना आवश्यक नहीं है। लेकिन देवचंद्र जी को ये एहसास भी नहीं दिलाना है कि मेरी सहायता करने वाला स्वरूप कौन सा है।
उनको खोज के द्वारा ही सब कुछ देना है। जैसे कि हमने वाणी में सुना, खोजत खोजत Satguru पाइए Satguru संग करतार, क्योंकि बिना परिश्रम के अगर उन्हें मिला होता तो वो कीमत नहीं होती। और उनकी परीक्षा भी लेनी है कि परब्रह्म को पाने के लिए, अपने प्रियतम को पाने के लिए तड़प कितनी है, इसलिए अपना परिचय वो छिपा रहे हैं। और देवचंद्र जी को जब पूछा, देवचंद्र जी ने कहा कि अब मेरा दर्द समाप्त हो गया है। उनको खड़ा किया और खड़ा करके उनकी जो पिछोरी थी, राज्य की जो पिछोरी थी, वो देवचंद्र जी को ओढ़ा दी, कमर में बांध दिया और उसके बाद में वो गठरी स्वयं ले रहे हैं। देवचंद्र जी की जो गठरी थी वो स्वयं राज्य ने लिया और उसके बाद कहा कि चलो, दोनों साथ में चलने लग गए। अब देवचंद्र जी को न दर्द का आभास है न थकान का आभास है। अब चलते जा रहे हैं और रास्ते में पूछते हैं कि नाम तुम्हारा क्या है? तो उन्होंने कहा मेरा नाम देवचंद्र है। फिर माता पिता का नाम पूछा तो उन्होंने कहा कि मेरे पिता का नाम मत्तू मेहता और माता का नाम कुंवर बाई है। रहने वाले कहाँ के हो? उन्होंने कहा मैं उमरकोट का रहने वाला हूँ, उमरकोट गांव का। और फिर पूछा कि वहाँ के जो राजा हैं, मंत्री हैं, उन सब का व्यवहार जनता के साथ में कैसा है? उन्होंने कहा कि नहीं, सबका व्यवहार बिल्कुल अच्छा है। ऐसे करके बात करते जा रहे हैं, पूछ पूछते हैं कि तुम कहाँ जा रहे हो? उन्होंने कहा कि मैं कच्छ जाना चाहता हूँ। ऐसी बातें करते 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 काफ़ी समय बीता। देवचंद्र जी को समय का भी आभास नहीं है, पीड़ा के साथ साथ में समय का भी आभास नहीं है। अब प्रातःकाल हो चुकी है और एक तरफ से थोड़ा थोड़ा उजाला दिखना शुरू हुआ। उस स्वरूप ने एक जगह पर देवचंद्र जी को रोका, खड़ा किया और एक तरफ हाथ की उंगली से इशारा करके कहा कि तुम जिस बारात के साथ में निकले थे, क्या ये बाराती यही तो नहीं है? देवचंद्र जी ने ध्यान से देखा, क्योंकि पूरी तरह से उजाला नहीं हुआ था, और ध्यान से देखने के बाद अब स्वीकारोक्ति में हाँ कहने के लिए कि हाँ ये वही बाराती हैं जिनके साथ में आया था, ये कहने के लिए, उत्तर देने के लिए जैसे ही उस स्वरूप की तरफ मुड़ते हैं तो वह स्वरूप वहाँ पे होता नहीं है। और ऐसा कोई स्थान भी नहीं था वो कि कोई पेड़ हो, झुरमुट हो, वो तो एक रेगिस्तान का स्थान था जहाँ पर इस तरह से कोई छिप जाए ये संभव ही नहीं था। इसलिए देवचंद्र जी को ये आभास हो गया कि परमात्मा तो पल पल मेरे साथ है, मैं जिसकी खोज में निकला हूँ वह पल पल मेरे साथ में है, तो मैं उसे किसी भी तरह से प्राप्त करके ही रहूँगा।
जिसने रेगिस्तान के ऐसे स्थान पर आकर के, ऐसे वियावह स्थान पे आकर के मुझे उस परिस्थिति से निकला है, तो इससे ये तो प्रमाणित है कि वह परब्रह्म पल पल मेरे साथ है, उसको मैं हर हालत में प्राप्त करके ही रहूँगा। ऐसा दृढ़ निश्चय करके देवचंद्र जी आगे बढ़े और उन बारातियों के पास में पहुँचे। उन बारातियों के पास जैसे ही पहुँचे तो सैनिकों ने देखा देवचंद्र जी को और पूछा कि तुम तो पैदल आए थे, हम अभी पहुंच करके रहने के लिए स्थान वगैरह बना रहे हैं और तुम इतनी जल्दी कैसे आ गए? अब देवचंद्र जी ने कहा कि मैं आप लोगों के पीछे पीछे पैदल आया हूँ। वैसे तो झूठ नहीं है, लेकिन इसमें एक तरह से एक सत्य को छिपाया जा रहा है। और इस प्रसंग से हमें एक सिखापन, एक शिक्षा लेनी चाहिए कि हमारे साथ कोई भी आध्यात्मिक उपलब्धि हमारे साथ होती है या कोई भी ऐसी घटना होती है तो उसका हमें सबके सामने ढिंढोरा नहीं पीटना चाहिए। देवचंद्र जी चाहते तो अपनी प्रशंसा करवाने के लिए ये भी कह सकते थे कि परब्रह्म की कृपा से मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ, परब्रह्म ने मुझे पहुँचाया, परमात्मा ने मुझे इस रूप में दर्शन दिया और मुझे यहाँ तक छोड़ के गए। और जैसा चमत्कार उन्होंने देखा था उन लोगों ने कि घुड़सवार और सवारियों के साथ में देवचंद्र जी साथ साथ में पहुँचे हैं बिना विलंब किए, तो सब लोग ये मान लेते, क्योंकि दौड़ करके इतनी लंबी दूरी तय करना संभव नहीं था। लेकिन देवचंद्र जी ने ऐसी आध्यात्मिक उपलब्धि को छिपाया और कहा कि मैं आप लोगों के पीछे पीछे पैदल आया हूँ। अब वो सैनिक देवचंद्र जी को उन वजीर के पास में लेकर के गए। तो वजीर ने कहा कि अच्छा ठीक है, आप यहाँ तक पहुँच ही गए हैं तो हमारे साथ में आप भोजन ग्रहण कीजिए, फिर यहाँ से हम साथ साथ में चलेंगे। देवचंद्र जी ने कहा कि मेरा नियम है कि मैं स्वयं अपने हाथ से बना करके ही खाता हूँ, मैं किसी दूसरे के हाथ का बना हुआ नहीं खाता। तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं तो तुम्हारी ही बिरादरी का हूँ, तुम्हारी ही जाति का हूँ। देवचंद्र जी ने कहा कि नहीं, मेरा नियम है, मैं अपने हाथ से ही बना हुआ खाता हूँ। तो उन वजीर ने कहा कि अच्छा ठीक है, आपकी ऐसी इच्छा है तो आप ऐसा कर लीजिए, अपने हाथ से बना करके खाइए, लेकिन राशन तो आपको हमारे भंडार से ही लेना पड़ेगा, क्योंकि हमारे राजकुमार का विवाह होने जा रहा है, तो कम से कम हमारे साथ जो आए उनका जो उत्सव हो, उनकी जो सेवा हो, हम कुछ तो कर पाएँ। देवचंद्र जी ने उस आग्रह को स्वीकार किया, उनसे राशन लिया, उनसे अनाज लिया और भोजन तैयार किया। भोजन तैयार करके अब भोग किसको लगाते? इससे पहले, इस स्वरूप का दर्शन करने से पहले तो देवचंद्र जी पिंगल श्याम की मूर्ति की परिक्रमा करते थे, तो शायद उन्हीं का, उन्हीं को भोग लगाते होंगे। लेकिन अब उस स्वरूप ने दर्शन दिया है, परमात्मा ने उस सिपाही के वेश में दर्शन दिया है, तो जिस स्वरूप ने दर्शन दिया था उस स्वरूप को याद करके कि ये परब्रह्म तुम्हारी कृपा से मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ, और उस स्वरूप को भोग लगा करके उन्होंने भोजन ग्रहण किया। और भोजन ग्रहण करने के बाद में उस कायस्थ दीवान ने अपने लोगों से पूछा कि आप लोगों के पास में जो दो ऊँट है, घुड़सवार लोगों के साथ में ऊँट की भी सवारी थी, तो पूछा कि दो ऊँट पर कितने सवार हैं? तो उन्होंने कहा कि हम चार लोग हैं। तो उन वजीर ने कहा कि अच्छा ये पांचवा भी तुम शामिल कर लो और इनको भी लेकर के हमें साथ साथ में चलना है। अब भोजन के पश्चात सभी लोग चले, देवचंद्र जी भी उस ऊँट पर सवार होकर के चले और कच्छ पहुँचे। कच्छ पहुँचने के बाद चूंकि देवचंद्र जी को तो उन बारातियों से लेना देना ही नहीं था, अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए चले थे, तो देवचंद्र जी कच्छ पहुंचने के बाद अब खोज करने लगते हैं। और खोज कैसे करते हैं वह आगे बीतक कच्छ देश की इस प्रकरण में बताया है। और सबसे पहले श्री लालदास जी कहते हैं कि अब कहूँ कच्छ देश की पहुँचे आप आए जित, तहाँ आए खोज करी सो बताऊं इत। जैसे कि हमने वाणी गायन में सुना कि खोज बड़ी संसार रे तुम खोजो रे साधु, खोज बड़ी संसार। वेदांत दर्शन का पहला सूत्र है अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा। ब्रह्म को जानने की इच्छा करनी चाहिए। जिज्ञासा मतलब जानने की इच्छा। लेकिन सिर्फ इच्छा करने मात्र से किसी भी वस्तु की अथवा किसी की भी प्राप्ति नहीं होती, उसके लिए उचित दिशा में प्रयास करना पड़ता है, खोज करना पड़ता है। और अगर हम अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए प्रयास करते जा रहे हैं सही दिशा में, और दिशा सही है या नहीं इसके लिए गुरु की आवश्यकता पड़ती है। तो सही दिशा में अगर हम प्रयास करते हैं तो हो सकता है शुरू में असफलता मिले, लेकिन एक समय में जाकर के, निश्चित समय में जाकर के जैसे ही परिपक्वता आती है तो सफलता अवश्य मिलती है। जैसे एडिसन का नाम आप सबने सुना होगा, उनको बल्ब का आविष्कार करना था। तो बल्ब का आविष्कार करने के लिए उन्होंने लगभग 1200 बार प्रयोग किया, और प्रयोग करते करते जब वो 1200 बार प्रयोग किया तो अंत में उन्होंने बल्ब बना करके सारी सारी दुनिया के सा, सामने दिखा दिया। ऐसे जितने भी वैज्ञानिक उपकरण हैं उन सब के पीछे की कहानी ऐसी ही है, किसी का भी आविष्कार एक ही बार में नहीं हुआ है। उसी तरह से आध्यात्मिक दिशा में भी जितने भी आध्यात्मिक व्यक्तित्व हुए हैं उन सभी ने शुरुआत खोज से ही की है। और जैसे कि उस वाणी की चौपाई में कहा, खोजत खोजत Satguru पाइए, खोजते खोजते ऐसा कोई आध्यात्मिक गुरु मिल जाता है जिसकी सानिध्यता में हमें प्रियतम परब्रह्म की प्राप्ति होती है। लेकिन चूंकि देवचंद्र जी पहले ऐसे व्यक्तित्व हैं जिन्होंने इस राह में खोज करना शुरू किया है, तो उनको अपना रास्ता स्वयं तय करना है। हाँ, थोड़ा बहुत दिशा निर्देश किसी से मिल सकता है, कोई ये बता सकता है कि तुम्हें यहाँ से थोड़ा आगे जाना है, लेकिन लक्ष्य तक बताने वाला उस समय में कोई नहीं था। आज हम सौभाग्यशाली हैं कि हमें ऐसे सामर्थ्यवान Satguru की प्राप्ति हुई है। हमें ब्रह्मवाणी और बीतक का ये ज्ञान मिला है, जिसके आधार पर हमें दर दर भटकने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन देवचंद्र जी को भटकना पड़ा और कैसे भिन्न भिन्न स्थानों पर जाकर के खोज की, वह हम सभी सुंदर साथ के लिए प्रेरणादायी है। और उन सभी ज्ञानियों के लिए भी एक उत्तर है जो ये कहा करते हैं कि कई बार क्या होता है कि एक शिष्य, वैसे तो हमारे समाज में गुरु शिष्य की परंपरा न पहले थी न वाणी के आधार पर आज होनी चाहिए। गुरु शिष्य की परंपरा का मतलब ये बात मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ कि गुरुवाद में और गुरुडम में दोनों में फर्क होता है। गुरुवाद का तात्पर्य ये है कि गुरु जो ज्ञान देते हैं उस ज्ञान को स्वीकार करके उसको अपने आचरण में लाना और जिस गुरु ने हमें ऐसा ज्ञान दिया है उस गुरु की हृदय से सम्मान करना, उसको कहते हैं गुरुवाद। और गुरुडम का तात्पर्य क्या होता है कि जिसको हमने गुरु कहा, जिससे हमने दीक्षा ली, किसी भी आध्यात्मिक किसी भी धर्म, धर्म की अथवा किसी भी संप्रदाय की दीक्षा ली अथवा धार्मिक ज्ञान लिया, तो वो चाहे कुछ भी कहे, चाहे वो स्वयं धर्म के विपरीत कहे, आंख बंद करके उस, उनकी बात को मानना और ये कहना कि हमारे गुरु ही संसार में सर्वोपरि हैं और बाकी सब हमारे गुरु के सामने तुच्छ हैं, ये कहना गुरुडम है। और जिनको हम गुरु मानते हैं उनको आजकल क्या होता है समाज में, गुरु पूर्णिमा के नाम पर, गुरुवाद के नाम पर, गुरु भक्ति के नाम पर, गुरु के पाँव को, गुरु के चरण को दूध से धोया जाता है, पखारा जाता है और फिर उस दूध को चरणामृत कह करके भक्तों में बांट दिया जाता है, शिष्यों में बांट दिया जाता है। ये गुरुडम है और आडंबर है। और फिर ऐसे ही लोग दूसरे लोगों पर अर्थात अपने शिष्यों पर एक तरह का दबाव बनाते हैं कि गुरु को अगर तुम बदलोगे, मतलब कहने का यह है कि तुम हमारे पास आए हो, हमें छोड़ कर के किसी और गुरु के पास जाओगे तो तुम्हें पाप लगेगा। और ऐसे ज्ञानियों की कमी Nijanand संप्रदाय में भी नहीं है। तो उन सब के लिए एक करारा जवाब है देवचंद्र जी का ये प्रसंग, क्योंकि देवचंद्र जी ने एक ही गुरु नहीं किए। अभी शुरुआत करेंगे और कांजी भट्ट तक पहुंचते पहुंचते अनेकों गुरु बना लेंगे। तो ये जो प्रसंग है, यह प्रसंग उन सभी के लिए जवाब है, जवाब है कि गुरु बदलना लक्ष्य बदलना नहीं होता है।
सिलेबस एक ही रहता है। अगर हम स्कूल बदल भी लेते हैं, किसी और स्कूल में पहुंचते हैं और सिलेबस हम वही पढ़ रहे हैं तो कोई हमें अनुत्तीर्ण नहीं कर सकता, कोई हमें फेल नहीं कर सकता है। इसी तरह से अगर हम प्राचीन काल में क्या होता था कि किसी ऋषि के पास में कोई शंका लेकर के जाता था और अगर उस ऋषि के पास में वो ज्ञान नहीं होता था तो स्पष्ट रूप से हाथ खड़े करते हुए कह देता था कि इस विषय का ज्ञान मुझे नहीं है, ये जो विषय है वो मेरा नहीं है, आप फलाने ऋषि के पास चले जाइए जाइए, उनके पास मुझसे अधिक ज्ञान है और इस विषय का अधिक ज्ञान आपको उनसे प्राप्त होगा। लेकिन आज गुरुवाद के नाम पर एक अंधकार, एक अंधविश्वास, एक आडंबर चला है, जिसको इस प्रसंग के माध्यम से समझा जा सकता है और सीखा जा सकता है कि गुरु बदलने में कोई दोष नहीं है, अगर उस गुरु के अंदर ही दोष हो तो। अब देवचंद्र जी गए, सबसे पहले कच्छ में जैसे ही पहुंचे तो कच्छ में जाकर के एक मंदिर में पहुंचते हैं। मंदिर में गए तो वहाँ जितने लोग उपस्थित उपस्थित थे उनसे पूछा कि क्या यहाँ पर धर्म की, परमात्मा की चर्चा होती है, ब्रह्म की चर्चा होती है? तो उन्होंने कहा, मूर्ति को दिखाते हुए कि ज्ञान चर्चा की आवश्यकता तो वहाँ होती है जहाँ पर किसी के विषय में जानना हो। परब्रह्म की चर्चा की तो तब जरूरत पड़े जब हमें उसको जानना हो। यहाँ तो साक्षात परमात्मा विराजमान है, तो फिर उनके लिए चर्चा करने की अथवा उनके विषय में जानने की क्या जरूरत है। ऐसा कहते हुए उन्होंने मूर्ति को दिखा दिया और मूर्ति को ही परमात्मा कह दिया। अब जो देवचंद्र जी लगभग पाँच वर्ष तक मूर्ति की परिक्रमा करते आ रहे थे, तो वो उस स्थिति से अवगत थे कि ये जो मूर्ति है वो मुझे मेरे लक्ष्य तक पहुंचाने वाली नहीं है। इसलिए देवचंद्र जी अब वहाँ से आगे बढ़े। वहाँ जाकर, वहाँ से उस मंदिर से जाकर के अब सन्यासियों के पास पहुँचे। सन्यासियों के पास जाकर के सन्यास मंत्र की दीक्षा ली उन्होंने, और वे सन्यासी दत्तात्रेय जी की कथा किया करते थे। दत्तात्रेय जी का नाम शायद आप सभी ने सुना होगा, जिन्होंने चौबीस गुरु किए थे। चौबीस गुरु में उन्होंने जिनसे भी ज्ञान लिया, उन्होंने देखा कि एक चींटी है, दीवार पे चढ़ती है, फिर थोड़ा गिर जाती है, फिर थोड़ा प्रयास करके ऊपर चलती है, फिर गिरती है, फिर से चढ़ती है। तो प्रयास करते करते अंत में दीवार में ऊपर तक पहुंच जाती है। तो उसको देख रहे थे दत्तात्रेय जी, तो उसको देख करके दत्तात्रेय जी ने कहा कि ये जो चींटी है वो मेरे गुरु है, और इसने मुझे ये सिखाया कि लक्ष्य प्राप्ति के लिए हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए, प्रयास करते रहना चाहिए। और उस लक्ष्य प्राप्ति के लिए प्रयास करते हुए कई बार हम पीछे, कई बार हमें पीछे हटना भी पड़े तो हमें वो प्रयास जारी रखना चाहिए, प्रयास निरंतर रखना चाहिए।
एक अजगर को देखा उन्होंने, अजगर के विषय में किसी एक संत ने, किसी एक महात्मा ने कहा कि अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम। तो अजगर कहीं भी शिकार के लिए नहीं जाता है जब वो बड़ा हो जाता है, जो उसके सामने आ जाता है, जो भी छोटे मोटे जानवर, तो उनको जकड़ लेता है, उनको खाता है, फिर बहुत दिनों तक ऐसे ही पड़ा रहता है, फिर जो उनके सामने आता है फिर उसको खाता है। तो दत्तात्रेय जी ने उसको गुरु माना और कहा कि हमें मुझे भोजन की खोज के लिए नहीं जाना है, जो मिल जाए बिना किसी अतिरिक्त प्रयास के जो मिल जाए वो ग्रहण करना है, और फिर जो समय बचता है उसमें मुझे परमात्मा का ध्यान करना है, परमात्मा की भक्ति करनी है। एक वेश्या को देखा उन्होंने कि वेश्या अपने प्रेमी की याद में रो रही थी, तड़प रही थी। तो उन्होंने सोचा कि देखो ये इसको अपने प्रेमी से कितना लगाव है कि उसके लिए वो रो रही है, तो हमें भी हमारे प्रियतम परमात्मा से उतना ही लगाव होना चाहिए, ऐसा सोच करके उन्होंने उस वेश्या को भी गुरु मान लिया। तो ऐसे अलग-अलग प्रसंगों में अलग-अलग शिक्षा लेते हुए उन्होंने 24 गुरु किए थे। तो वे जो संन्यासी थे जिनके पास देवचंद्र जी पहुँचे, उन्होंने सन्यास की दीक्षा भी दी देवचंद्र जी को और उन्हें दत्तात्रेय जी की कथा भी सुनाने लग गए। लेकिन देवचंद्र जी के मन में संतुष्टि नहीं हुई कि जिसकी खोज के लिए मैं निकला हूँ वो यहाँ पर मुझे प्राप्त नहीं हो सकता है। तो वहाँ से निकले और वहाँ से निकल करके कुछ साधुओं के बीच में पहुँचे जो जिन्होंने अपने कान को फाड़ रखा था, कान में मोटा सा छेद कर रखा था, जिनको कनफटे साधु कहते हैं। और कनफटे साधु अथवा कान फाड़ लेने का, नाक में छेद कर लेने का, इसके पीछे कोई आध्यात्मिक कारण नहीं होता है। इन सब की, अथवा इसको मैं सीधे कहूँगा आडंबर है ये, और ऐसे आडंबर की शुरुआत अज्ञानता से होती है। और किस तरह से शुरू होती है इसको मैं आपको एक उदाहरण से समझाता हूँ। एक बार क्या हुआ कि एक राज्य में राजा ने यह निर्णय लिया कि जो भी चोरी करेगा उसको कठोर दंड मिलेगा। तो दंड के रूप में उसने कहा कि चोरी करते हुए पकड़े जाने पर अथवा चोरी पकड़े जाने पर उसकी नाक काट दी जाएगी। तो अब नाक एक बार कट गई, दोबारा तो आनी नहीं है। और दूसरा ये होगा कि नाक कटे हुए नाक को देख करके सबको पता चल जाएगा कि इसने चोरी की है, तो इसीलिए चोरी बंद हो गया। लेकिन कहते हैं ना, चोर चोरी से जाए पर हेरा फेरी से ना जाए। तो सबकी आदत इतनी जल्दी छूटती नहीं है। कहते हैं ओल्ड हैबिट्स डाई हार्ड।
तो पुरानी आदत छूटती नहीं। एक चोर ने सोचा, आत्मविश्वास में था, ओवर कॉन्फिडेंस, उसने कहा कि मैं चोरी करूंगा लेकिन नहीं पकड़ूंगा, नहीं पकड़ा जाऊंगा। चोरी की लेकिन संयोग से पकड़ा गया। अब पकड़े जाने के बाद में उसको सज़ा मिली नाक काटने की, उसकी नाक काट दी गई और छोड़ दिया गया। अब उस चोर ने सोचा कि अगर मैं इस देश में रहा तो सब लोग मुझे पहचानेंगे और पूरे जीवन मेरी थू-थू होगी, मेरी हंसी होगी, सब लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे, उपहा-, उपहास करेंगे। तो वो वहाँ से भाग करके एक जंगल में चला गया और जंगल में छः सात महीने रहा, अपनी दाढ़ी बढ़ा ली और फिर उसी जंगल के पार दूसरे राज्य में वो निकल गया। अब बड़ी हुई दाढ़ी है, नाक कटा हुआ है, नाक है नहीं उसके पास में, तो दूसरे राज्य में भी वो जंगल के बिल्कुल पास वाले गांव में भी, गांव से बाहर उसने एक कुटिया बनाई और कुटिया बना करके वो रहने लगा। अब कोई व्यक्ति दाढ़ी बड़ी हुई देखता है तो सोचता है कि कोई फ़कीर या कोई साधु संत महात्मा होंगे, और कोई साधु संत महात्मा किसी गांव में जाते हैं तो हमारी भारतीय परंपरा के अनुसार उनका सम्मान किया जाता था पहले। हाँ, आज की परिस्थिति में साधु संतों को अथवा महात्मा के वेश वालों को शंका के दृष्टि से देखी जाती है, वो बात अलग है। तो उस गांव के एक दो लोगों ने नोटिस किया, देखा कि कोई महात्मा जी आए हैं जिन जिनकी नाक नहीं है, तो उनकी सेवा करना शुरू किया। और दो चार दिन बीतने के बाद में जब वो थोड़ा सा ऐसा लगा कि घुल गए हैं, तो उनको पूछ लिया कि महात्मा जी आपकी नाक को क्या हुआ है। अब वो था तो चोर, ये थोड़ी कहेगा कि मैंने चोरी की है और मेरा ना, मेरी नाक काट दी गई। उसने कहा कि देखिए, भक्ति के क्रम में अगर परमात्मा को पाना है तो परमात्मा को पाने की राह में सबसे बड़ा जो रोड़ा है, सबसे बड़ी बड़ी जो रुकावट है, बाधा है, वो हमारी नाक है। और जैसे ही मैंने नाक काटा मुझे परमात्मा के दर्शन हुए, इसलिए मेरी नाक नहीं है। अब चूंकि जिस परमात्मा को पाने के लिए हम वाणी में कहते हैं ना, कोई हेम गले अग्नि जले भैरव करवत ले, खसम को पावे नहीं जो तिल तिल कटावे देह। तो जिस परमात्मा को पाने के लिए शरीर को तिल तिल करके काटने पर भी उसकी प्राप्ति नहीं होती है, उन लोगों ने सोचा कि नाक काट कर परमात्मा मिल जाए तो सौदा सस्ता है। तो उन लोगों ने, उन दोनों ने कहा कि गुरुजी आप हमें भी परमात्मा के दर्शन करा दीजिए, हमारे भी नाक काट दीजिए। तो उसने अब ढोंग करना था तो अब परफेक्ट करेगा, अच्छी तरह से करेगा। उसने कहा कि अच्छा ठीक है, ये मुहूर्त सही है। एक मुहूर्त देखा उसने और कहा कि ये मुहूर्त सही है, इस दिन में आप लोग नहा धो करके आना, साथ में एक तेज धार वाली छुरी लेकर के और एक रकाबी लेकर के, रकाबी आप लोग समझते होंगे एक प्लेट होती है, वो लेकर के आना उस नाक को रखने के लिए। तो निश्चित दिन वो दोनों आए तैयारी के साथ में, और उस व्यक्ति ने तेज धार वाली छुरी से नीचे वो प्लेट रख करके नाक काट दी, खून की धारा बह निकली और खून सारा उस प्लेट में और नाक भी। और कान में अब मंत्र दिया उस व्यक्ति ने, उस चोर ने कान में मंत्र दिया और मंत्र में क्या बोलता है कि कटी हुई नाक तो वापस आनी नहीं है, तू बोल कि मैं, मुझे परमात्मा के दर्शन हो रहे हैं, नहीं तो सबके सामने तेरी बेइज्जती हो जाएगी। अब चूंकि मनुष्य का स्वभाव है कि वह स्वयं के दुख से ज्यादा दुखी नहीं होता है, दूसरों को सुखी देख करके ज्यादा दुखी होता है। उसने सोचा कि अगर मैंने सच बोला तो मेरी कटी हुई नाक वापस नहीं आएगी, लेकिन मेरे मित्र की तो नाक बच जाएगी, तो भी ऐसा मैं क्यों करूं। उसने झूठ बोला कि परमात्मा के दर्शन हो रहे हैं, अरे रे मैं धन्य हो गया, मैं धन्य हो गया। अब एक नकटे के साथ में दो नकटे हो गए। अब उस तीसरे व्यक्ति ने भी नाक कटवाया और नाक काटने के बाद वो वही मंत्र दे रहा है और कहता है कि कटी हुई नाक वापस आनी नहीं है, कहो कि मुझे परमात्मा के दर्शन हो रहे हैं। अब उस व्यक्ति ने सोचा कि हम दोनों की नाक कट गई, अब पूरे गांव में हमारी बेइज्जती हो जाएगी, तो वो ये कहने लग गए कि हमें परमात्मा के दर्शन हो रहे हैं, और ऐसा करके उसने पूरे गांव को नकटा कर दिया। जो भी नाक कटवाता था डर के कारण कि जग हंसाई होगी, सब लोग यही बोलते थे कि मुझे परमात्मा के दर्शन हो रहे हैं, पूरा गांव पूरा देश नकटा हो गया। राजा तक बात पहुंची तो राजा ने सोचा कि चलो हम भी परमात्मा का दर्शन कर लेते हैं। अब राजा ने अपने मंत्री से कहा कि मंत्रीवर, क्यों ना हम भी परमात्मा का दर्शन करें, हमारे पूरे देश की जनता ने तो उस महात्मा का लाभ उठाया है। वो जो मंत्री थे काफ़ी वृद्ध थे और पढ़े लिखे थे, उन्होंने कहा कि महाराज, मैंने ये तो पढ़ा है कि नासिका के अग्र में श्वास प्रश्वास की क्रिया में ध्यान करने पर एकाग्रता होती है, समाधि तक लगती है, ये पढ़ा है, लेकिन नाक काटने पर परमात्मा मिलते हैं ऐसा तो मैंने किसी भी धर्म ग्रंथ में नहीं पढ़ा है। मुझे लगता है कि दाल में कुछ काला है। तो राजा ने कहा कि इतनी सारी जनता बेवकूफ़ थोड़ी है। मंत्री ने कहा नहीं, फिर भी हमें जांच करनी चाहिए, हमें भेड़ चाल में नहीं फंसना चाहिए। तो मंत्री ने कहा कि देखिए, मैं तो काफ़ी वृद्ध हो चुका हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा तीन चार साल जीऊँगा। सबसे पहले मैं नाक कटवाता हूँ, आप सैनिकों के साथ में चलिए। सबसे पहले मैं नाक कटवाता हूँ, अगर कोई गड़बड़ी भी होगी मैं बिना नाक के तीन चार साल जी लूँगा, कोई दिक्कत नहीं आपके लिए, इतना तो मैं कर सकता हूँ। अगर सही में परमात्मा के दर्शन हो रहे हैं तो फिर आप भी कर लेना, जो सैनिक गए हैं उनको भी करवा देना। तो ऐसी तैयारी के साथ में गए उस नकटे के पास, उस नकटों के Satguru के पास में, और वहाँ जा कर के जैसे पहले करता था। उस चोर ने सोचा कि मैंने पूरे देश को नकटा कर दिया है, ये कौन से खेत की मूली है, ये भी मेरी जाल में फंस जाएगा। उसको पता नहीं कि ये ज्ञानी है। उसने नाक काटा मंत्री जी का। मंत्री जी की नाक कटने के बाद अब कान में वही गुरु मंत्र दे रहा है, तो मंत्री जी ने सैनिकों को आदेश दिया कि पकड़ो इनको और डालो जेल में। सबको पकड़ा, जेल में डाला। राजा ने सोचा कि चलो बच गए मंत्री जी की कृपा से। तो इस तरह से आडंबर चलता है। एक चोर ने आडंबर शुरू किया और फिर पूरा देश नकटा हो गया और पूरा नकटा संप्रदाय। वैसे ही अब किसी ने कान फाड़ लिया किसी वजह से, उसने सबको कनफड़े बना दिया और ऐसे कनफटे लोगों के पास में देवचंद्र जी पहुंचे। अब वो भी कैसे थे, जैसे वो नकटा राजगुरु बनने वाला था, पूरे राज्य के लोगों को नकटा कर दिया था। देवचंद्र जी जिनके पास पहुंचे कह रहे हैं वे राजगुरु कहावते बहुत चेले तिनको, उनके भी चेले बहुत सारे थे। तो उनके पास पहुंचे, पूरे कच्छ देश की जनता उनको मानती थी। उनके पास देवचंद्र जी कुछ दिन रहे, लेकिन उनके हृदय में उनकी अंतरात्मा ने साक्षी नहीं दी। धर्म को जानने के जो चार साधन है, श्रुति स्मृति सदाचार और अंतरात्मा की साक्षी, अंतरात्मा की गवाही। देवचंद्र जी की अंतरात्मा ने स्वीकार नहीं किया कि ये मुझे अपने लक्ष्य तक पहुंचा सकते हैं। तो वहां से देवचंद्र जी आगे बढ़े और आगे बढ़ने के बाद में कापालिक लोगों के बीच में पहुंचे, जिनको श्री लालदास जी ने कापड़ी कहा है। कापालिक का तात्पर्य उन वैरागियों से है जो तामसी तप किया करते हैं। और तामसी तप किस तरह से कि जो मनुष्य के सिर की जो अस्थि होती है, जो खोपड़ी होती है, उसमें वो भोजन ग्रहण किया करते हैं, जो जिसको हम खप्पर कहते हैं, उसमें भोजन ग्रहण करते हैं जो भी भिक्षा में मिल जाती है। और यहाँ तक कि जिन वस्तुओं को हम घृणित कहते हैं, मरे हुए मनुष्य के मांस से लेकर के विष्ठा तक सब कुछ, मलमूत्र तक भी खा जाते हैं तपस्या के नाम पर। तो ये एक प्रकार का तामसी तप है। देवचंद्र जी उनके बीच में पहुंचे, वहां जाकर के देखते हैं कि इनके पास कोई आध्यात्मिक वस्तु तो नहीं है। उल्टे कहते हैं परे इंद्री वश मन, ये तो इंद्रियों के मन और इंद्रियों के वश में है। मन और इंद्रियों के वश में किस तरह से कि आप आज भी देखेंगे जिनको कुछ लोग अघोरी कहते हैं, ऐसे कापालिक लोगों को आज भी देखेंगे, उनके सामने आप थोड़ी सी भी उनके विरोध की बात करेंगे तो वो क्रोध में आकर के उनके पास चिमटा होगा तो चिमटा उठा लेंगे मारने के लिए, या फिर गंदी से गंदी गाली देने लग जाते हैं।
तो इसलिए देवचंद्र जी ने देखा कि ये तो अपने मन इंद्रियों के वश में है, ये मुझे अपने लक्ष्य तक कैसे पहुंचा सकते हैं। और वहाँ से भी वो आगे बढ़े, आगे बढ़ करके मस्जिद में पहुँचे। मस्जिद में जा कर के उन्होंने कुछ समय तक मौलवी की सोहबत, उनकी संगति की और वहाँ जा कर के देखा कि ये भी कर्मकांड में ही लगे हुए हैं, बस भाषा का अंतर है, थोड़ी सी पद्धति का अंतर है, नहीं तो ये भी क्या करते हैं, पांच जो विशेष शरीयत के नियम है जिसको हम कहते हैं कलमा, नमाज, ज़कात, रोज़ा और हज। कलमा का मतलब जो सबसे पहले उठ करके प्रार्थना करते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और उसके बाद नमाज पांच वक्त पढ़ी जाती है, और ज़कात कहते हैं दान देने को। इस्लाम मत में अपनी आय का चालीसवां हिस्सा, दो दशमलव पाँच प्रतिशत अगर प्रतिशत में निकालें तो ढाई प्रतिशत दान देना अनिवार्य होता है। तो वो चीज़। उसके बाद रोज़ा, रमज़ान के महीने में दिन भर भूखा रहना और सूर्यास्त होते ही पूरे दिन का कसर निकाल करके ठूस ठूस करके खाना, ये रोज़ा में शामिल है। और उसके बाद हज, जिसको वो लोग तीर्थ यात्रा कहते हैं। तो ये पांच जो कर्मकांड है, पांच शरीयत, उनका पालन कर रहे थे। उनका अर्थ किसी को भी मालूम नहीं था, न कलाम का अर्थ किसी को मालूम है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, इसका अर्थ क्या होता है, ला किसे कहते हैं, इलाह किसे कहते हैं, इल्लाह किसे कहते हैं, इसका वास्तविक अर्थ किसी को भी मालूम नहीं है। रोज़ा किसे कहते हैं, रोज़ा का अर्थ किसी को मालूम नहीं। सब सोचते हैं कि बस दिन में भूखा रह लेना और सूर्यास्त होने के बाद खा लेना चाहिए, यही रोज़ा है। वास्तव में ऐसा नहीं है। कुरान में एक प्रसंग आता है, मोहम्मद साहब को अल्लाह ताला का आदेश हुआ सभी मुस्लिमों के लिए। उन्होंने कहा कि कहो इनसे कि रोज़ा रखे। खुदा का आदेश हुआ कि इन लोगों को कहो कि रोज़ा रखे। मोहम्मद साहब ने पूछा कितना? उन्होंने कहा पूरे वर्ष। खुदा ने कहा पूरे वर्ष। अब सोचिए कि अगर भूखे रहने की बात होती तो पूरे साल भूखा रहने के लिए तो कोई भी नहीं बोलता। इसका गुह्य भाव कुछ और ही है। फिर मोहम्मद साहब ने कहा कि नहीं, पूरा साल तो ये रख नहीं पाएंगे। तो उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, छः महीना रख लो। कहा कि नहीं, छः महीना भी बहुत लंबा समय होता है, छः महीना ये लोग नहीं रख पाएंगे। फिर तीन महीना किया, फिर डेढ़ महीना किया, फिर कम करते करते अंत में कहा कि नहीं, एक महीना तो कम से कम रखना ही पड़ेगा। अगर भूखे रहने की बात होती इसमें तो पूरे साल भूखा रहने के लिए परमात्मा कभी नहीं कहता। हाँ, यहाँ रोजा का अर्थ क्या है? अपने इंद्रियों पर नियंत्रण रखना, इंद्रियों को वश में रखने को रोजा की संज्ञा दी है। हाँ, इस पर भी कोई प्रश्न कर सकता है कि केवल एक ही महीना क्यों, खुदा ने एक ही महीने के लिए क्यों कहा? क्यों? इसका उत्तर यह है कि सबसे पहले तो उसने पूरे साल करने के लिए कहा था, लेकिन जब साल भर करना संभव नहीं है किसी व्यक्ति के लिए, उदाहरण के लिए आपकी कोई पुरानी आदत है उसको बंद करने के लिए अगर आपको पूरी तरह से छोड़ने के लिए कहेंगे तो आप शुरू में ही हताश हो जाएंगे, निराश हो जाएंगे। लेकिन आपको ये कहा जाए कि सिर्फ एक हफ्ते के लिए तुम छोड़ दो, बाद में कर लेना, जैसे भैरव सेठ का प्रसंग आता है ना, एक महीने के लिए मांस मछली इत्यादि छोड़ने के लिए कहा था, चार पांच बातों का परहेज कराया था, लेकिन उसके बाद तो अपने आप ही छोड़ दिया उन्होंने। वैसे ही ये आदेश था कि एक महीने तक अगर कम से कम अपने इंद्रियों को नियंत्रण में अगर इन्होंने रखा तो उसके बाद तो अपने आप वो चीज़ सरल बन जाती है। मानसिक मनोविज्ञान की दृष्टि से, साइकोलॉजी की दृष्टि से भी देखें तो किसी भी नए आदत को अपनाने में और पुरानी आदत को छोड़ने में 22 दिन का समय पर्याप्त माना जाता है। अगर लगातार 22 दिन तक कोई नया कार्य किया जाता है तो वो हमारी करनी में शामिल हो जाता है, वो हमारे डेली रूटीन में शामिल हो जाता है। तो एक महीना अगर वास्तव में अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण करते, ये तो अभी नियंत्रण नहीं कर रहे हैं, दिन भर दमन कर रहे हैं, थूक भी नहीं निगलते और फिर शाम को पूरा जानवर निगल जाते हैं, तो ये वास्तव में रोजा नहीं है। और जब देवचंद्र जी ने देखा कि ये तो सिर्फ कर्मकांड कर रहे हैं और ये कर्मा कर्मकांड तो मैं पहले ही मंदिरों में देख करके आया हूँ, तो इससे मुझे मेरे लक्ष्य की प्राप्ति नहीं होनी है, तो वहाँ से उन मौलवियों मौलवी की संगति छोड़ करके आए और फिर कुछ ब्राह्मणों की संगति की। और वो ब्राह्मण भी केवल वेशभूषा के आधार पर ही ब्राह्मण थे। वेशभूषा के आधार पर ब्राह्मण होने का तात्पर्य क्या है कि मूल रूप से ब्राह्मण के छह कर्म होते हैं। Veda पढ़ना, पढ़ाना, और Veda का मतलब ज्ञान से है। इसको दूसरे शब्दों में कहूं तो ज्ञान लेना और देना, यज्ञ करना और कराना, तथा दान लेना और दान दिलाना। देना इसलिए नहीं कह रहा क्योंकि खुद दूसरों के दान पर जी रहा है तो वो दान कैसे दे सकता है दूसरों को, उसके पास देने के लिए भी कुछ नहीं होता। इसका तात्पर्य यह है कि ब्राह्मण को संग्रह नहीं करना चाहिए, ये Veda का विधान था।
तो हाँ, वो दान दिलाता था किसी से। तो ये ब्राह्मण के छह कर्म हैं। लेकिन महाभारत काल के बाद जैसे जैसे ज्ञान का लोप हुआ, ज्ञानी व्यक्ति की कमी हुई, तो उसके बाद कर्म के आधार पर जो जाति व्यवस्था थी, वर्ण व्यवस्था थी, वह कर्म आधारित न होकर के जन्म आधारित होने लग गए। तो इसीलिए यहाँ जिनको वेशभूषा के ब्राह्मण कहा, उनका तात्पर्य ये है कि केवल जनेऊ पहन लेना, कटी वस्त्र धारण कर लेना और शिखा रख लेना, चोटी रख लेना, ये ब्राह्मण की वेशभूषा हुई। लेकिन वास्तव में वेशभूषा से कोई ब्राह्मण नहीं होता है। वेशभूषा रखते हैं इसका कोई दूसरा कारण है, लेकिन केवल वेशभूषा रख करके कोई ब्राह्मण नहीं होता। और न सिर्फ ब्राह्मण बल्कि कोई धार्मिक भी वेशभूषा से नहीं होता है। तो देवचंद्र जी ने जब देखा कि ये ब्राह्मण तो केवल वेशभूषाधारी हैं, न इनके पास ज्ञान है, न कोई आध्यात्मिक उपलब्धि इन्हें हुई है, तो इनके पास रह करके मुझे भी कोई उपलब्धि नहीं होने वाली। तो उनकी संगति से भी देवचंद्र जी निकले और अनेकों जगह पर खोज करी और खोज करते करते देवचंद्र जी कच्छ से भोजनगर पहुँचे। भोजनगर में पहुँचे, वहाँ जाकर के हरिदास जी उनको मिले। हरिदास जी देवचंद्र जी के पिता के भी गुरु थे, अर्थात उनके कुल गुरु थे, और राधा वल्लभी संप्रदाय को मानने वाले थे। कुछ लोग वल्लभाचार्य संप्रदाय कहते हैं, कुछ लोग आजकल उसको पुष्टि मार्ग के नाम से भी जाना जाता है। तो वल्लभाचार्य जी ने जो प्रेम की राह बताई है, भागवत की जिन्होंने सुबोधिनी टीका की है, उसके आधार पर प्रेममयी भक्ति करने वाले थे हरिदास जी। तो हरिदास जी की संगति में रहना उन्होंने शुरू किया और उन्होंने देखा श्री देवचंद्र जी ने कि हरिदास जी भी वैसे तो कृष्ण जी की ही भक्ति करते थे और कृष्ण जी की भक्ति तो उन्होंने पहले भी देखी थी पिंगल पिंगल श्याम के मंदिर में, लेकिन उनमें अंतर ये था कि हरिदास जी सखी भाव से और अपनी आत्मा के कल्याण के लिए भक्ति किया करते थे। उनको इस बात का लेना देना नहीं था कि मैं पूजा कर रहा हूँ, मैं भोग चढ़ा रहा हूँ, मैं परिक्रमा कर रहा हूँ दूसरों को दिखाने के लिए अथवा किसी से तलब लेने के लिए, मासिक भत्ता वेतन लेने के लिए, ऐसा नहीं था। हरिदास जी ने अपने घर में ही कृष्ण जी को पधरा रखा था और उनकी सेवा किया करते थे।
कृष्ण जी की पूजा देख करके देवचंद्र जी हरिदास जी के पास नहीं गए, हरिदास जी का भाव देख करके गए थे। तो उनका जब हरिदास जी के अंदर का भाव देखा कि अत्यंत प्रेम के साथ सेवा करते हैं, कहते हैं साचा देखा तिनको सेवत है अतनेम, अत्यंत नियम पूर्वक वो सेवा किया करते थे। और नियम उनका कैसा था कि जब गर्मी की ऋतु आती थी तो वो शीतलता की व्यवस्था करते थे। आज की तरह एसी पंखा कूलर तो नहीं हुआ करते थे, तो प्राकृतिक रूप से घास फूस इत्यादि से खिड़की बनाते थे और उस खिड़की में पानी छिड़कते थे, सुगंधित पानी गुलाब जल युक्त, और उस खिड़की से जब हवा छन करके आती थी तो सुगंधित और शीतल हवा आती थी। और इसी तरह से सर्दी की ऋतु में अंगीठी इत्यादि जला करके कृष्ण जी के पास में, जहां उन्होंने कृष्ण जी को पधराया है, उस मंदिर को तपाने की, उस मंदिर को गर्म करने की सेवा करते थे। और प्रतिदिन अलग-अलग भोग स्वयं अपने हाथों से बना करके भोग लगाते थे। और दिन में आवश्यकता अनुसार कभी दो बार चार बार तक वो स्नान करते थे। जब भी लघु शंका अथवा नित्य क्रिया करके आते हैं तो हरिदास जी स्नान करते हैं। वैसे तो ये एक तरह का कर्मकांड है, लेकिन उस कर्मकांड को भी लोग दो तरह से करते हैं। कर्मकांड ही जब हृदय में भाव लेकर के किया जाता है तो वो फिर उपासना कांड बन जाता है। और कर्मकांड को सिर्फ औपचारिकता के भाव से करते हैं कि नहीं हमें करना है, तो औपचारिकता के हिसाब से अगर करते हैं तो वो कर्मकांड अथवा शरीयत बन जाती है। अगर हृदय में थोड़ा सा भाव हो तो क्रिया वैसी ही रहेगी, लेकिन भाव के कारण वही कर्मकांड उपासना बन जाती है। अब हरिदास जी उपासना कर रहे हैं। हकीकत और मारिफत, ज्ञान और विज्ञान का तो उनको पता नहीं, लेकिन उपासना कांड तक वो पहुंचे हैं। अब उनको देख करके देवचंद्र जी ने सोचा कि इनकी मैं सेवा करूं, वस्त्र ग्रहों इनसो, तब लगे सेवा करने, रहे इनकी सोहबत मो। उन्होंने सोचा कि मैं इनकी सेवा करूंगा, ये भगवान की सेवा करते हैं, मैं इनकी सेवा करूंगा, और जब ये प्रसन्न हो जाएंगे, जब मुझे अपने ज्ञान का अधिकारी समझेंगे तो ये मुझे ज्ञान दे देंगे, ये मुझे आध्यात्मिक वस्तु दे देंगे। तो देवचंद्र जी ने ऐसा सोच करके हरिदास जी की सेवा करना शुरू किया। अब उधर क्या हुआ, जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि हरिदास जी मतु मेहता जी के भी गुरु थे, और देवचंद्र जी के घर से पलायन होने की जो खबर थी मतु मेहता जी ने अपने सामर्थ्य के हिसाब से हर जगह पर फैला रखी थी। तो देवचंद्र जी कुछ समय तक हरिदास जी के पास रहते हैं और उसके बाद जैसे ही पता चला हरिदास जी को कि ये तो उनके पुत्र हैं, तो हरिदास जी ने ये खबर पहुंचा दी कि देवचंद्र जी मेरे पास आए हैं। अब मतु मेहता जी अब सपरिवार, सपरिवार का मतलब अब तो उनकी एक पत्नी ही बची है, तो अपनी पत्नी को लेकर के आते हैं। आकर के पहले तो देवचंद्र जी को सिखापन देते हैं घर वापस चलने के, लेकिन उनके सिखापन को वो मानते नहीं हैं। तो मतु मेहता जी ने सोचा कि इससे अच्छा तो हम सब, हम सभी आकर के यहीं पर भोजनगर में ही रहना शुरू कर देते हैं, कम से कम ये घर से भी आएगा तो हमारी नज़रों के सामने रहेगा, थोड़ा बहुत नियंत्रण में रहेगा, आउट ऑफ कंट्रोल नहीं होगा। तो देवचंद्र जी माने नहीं और फिर मतु मेहता जी ने ये निर्णय ले लिया, वो उन्होंने भी भोजनगर में ही रहना शुरू किया। अब देवचंद्र जी हरिदास जी की सेवा करते हैं मन से, वचन से, कर्म से, बिना किसी संशय के। अब उन्होंने सोचा हरिदास जी ने कि ये सच्चे दिल से सेवा करते हैं, उम्र इनकी बहुत अधिक नहीं है और इस उम्र में अमूमन कोई भी इतनी सेवा भावना के साथ सेवा नहीं करता है। काम और सेवा दोनों में फर्क होता है। परिश्रम में बाह्य परिणाम में कोई फर्क नहीं है। जैसे एक व्यक्ति खेत में जाकर के खुदाई कर रहा है भावपूर्वक राज्य की सेवा समझ करके, और दूसरा व्यक्ति केवल खुदाई कर रहा है, बाह्य परिणाम तो एक जैसे निकलेंगे, खुदाई खेत की उतनी ही होगी, लेकिन उसकी आत्मा को जो लाभ मिलना चाहिए वह लाभ भाव के कारण मिलेगा। क्योंकि भक्ति तब तक भक्ति नहीं कहलाती जब तक भाव नहीं जुड़ता है। केवल परिश्रम मजदूरी ही कहला सकती है और उससे उस व्यक्ति को लाभ कितना मिलेगा? बिना भाव के परिश्रम करने वाले को वेतन मिल सकता है, उसको लाभ उतना ही मिलेगा। ऐसा नहीं कि किया गया कोई कार्य व्यर्थ जाता है, लेकिन जिस भाव से किया जाता है फल वैसा ही मिलता है। तो हाँ, इस प्रसंग से हम सबको भी ये सिखापन मिलती है, हम सबको ये शिक्षा लेनी चाहिए कि जिस तरह से देवचंद्र जी भाव से सेवा कर रहे हैं, वैसी ही भावना सेवा की हमारे अंदर भी होनी चाहिए। केवल परिश्रम करना पर्याप्त नहीं है। परिश्रम, अगर हम केवल परिश्रम कर रहे हैं, सेवा भावना नहीं है, तो ये तय है कि अहंकार आएगा व्यक्ति को कि हम इतना परिश्रम कर रहे हैं। अब होता क्या है कि हम में से या जितने लोग यहाँ उपस्थित हैं सिर्फ उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, जितने भी लोग परिश्रम करते हैं वो तीन तरह से परिश्रम करते हैं। सबसे पहला, अगर हम नीचे से ऊपर की तरफ जाएं, निम्न से उच्च स्तर की तरफ, तो सबसे पहला जो परिश्रम है वो करते हैं मजदूरी के हिसाब से। तो उनको क्या प्राप्त होता है? मजदूरी, दिहाड़ी, वेतन, तो उनको भी लाभ मिलता है। उसके बाद थोड़ा सा ऊपर जाते हैं तो कुछ लोग सोचते हैं कि नहीं, हमें दिहाड़ी नहीं लेनी है, हमें सेवा करनी है। लेकिन सेवा हम किस तरह से करते हैं कि हम जिनको भी गुरु कहते हैं अथवा Satguru कहते हैं या फिर जो भी हमसे थोड़े से ऊपर पहुंचे हुए सुंदर साथ हैं, हम उनकी नज़र में आ जाएं, या फिर उनकी नहीं तो सामान्य जो दूसरे सुंदर साथ हैं उनकी नज़र में आ जाएं। तो हम क्या करते हैं कि उस तरह से सेवा करते हैं। उसका लाभ क्या मिलता है? उसका भी लाभ मिलता है। मजदूर को मजदूरी वेतन मिल रहा है, वैसे ही आपको लाभ क्या मिल रहा है? चूंकि आपको प्रशंसा पाने की इच्छा है ना, तो आपकी प्रशंसा होगी। दस लोगों को दिखा करके आप सेवा कर रहे हैं तो दस में से कम से कम आठ तो बोलेंगे कि फलाना व्यक्ति बहुत अच्छी सेवा करता है, आपको फल मिल गया, समाप्त। अब आपने जितना कमाया वो तो आपने यहीं पर समाप्त कर दिया। एक ने मजदूरी लेकर के उस फल को समाप्त कर दिया, दूसरे ने प्रशंसा लेकर के वो फल समाप्त कर दिया। अब तीसरा, इससे उच्च जो अवस्था है वो ऐसी है कि आप मजदूरी भी नहीं ले रहे हैं और आपको इस संसार में उस प्रशंसा को पाने की इच्छा भी नहीं है। अब जिनके अंदर ये दोनों इच्छा नहीं होती है और उस तरह से निस्वार्थ भाव से, निष्काम भावना से अगर कोई सेवा करते हैं तो हो सकता है दोनों मिल जाए। इच्छा नहीं है लेकिन प्रशंसा उसको भी मिलेगी। लेकिन अगर आप इच्छा करते हैं उस प्रशंसा की तो आपकी इच्छा तो वहीं पे पूरी हो गई। इसलिए आप इच्छा जितनी ऊंची रखेंगे, आप राज्य को रिझाने के भाव से सेवा करेंगे तो राज्य रिझेंगे। आप किसी इस संसार के व्यक्तित्व को रिझाने के भाव से सेवा करेंगे तो वो रिझेंगे। परिश्रम आपका व्यर्थ नहीं जा रहा है, लेकिन हाँ, तय हमें करना है कि हमें किस भाव से सेवा करनी है, और बिना भाव के तो सेवा होती ही नहीं है। और भाव कब आती है? पहचान से। बिना पहचान के तो भाव भी उत्पन्न नहीं होता ना किसी के लिए। इसलिए वाणी का कथन है, सेवा कीजिए पहचान चित्त धर। पहचाननी है, उसके बाद सेवा करनी है, उसके बाद ही सही परिणाम मिलेगा। अब देवचंद्र जी की सेवा भावना को देख करके अब उसका परिणाम मिलना शुरू हो गया। हरिदास जी ने सोचा कि ये सच्चे भाव से सेवा करते हैं तो इनको मैं नाम सुमिरन देता हूँ, या स्पष्ट शब्दों में कहें तो दीक्षा देता हूँ। तो दीक्षा देने के लिए हरिदास जी ने एक दिन निश्चित किया, मुहूर्त निकाला। वैसे तो मुहूर्त निकालना एक तरह से आडंबर है, लेकिन चूंकि उस समय में प्रचलन में था, आज भी बहुत प्रचलन में है ये चीज़ कि कोई राशिफल देखता है कि फलाने राशि का राशिफल क्या होगा, कोई मुहूर्त देखता है कि इस काम को करने का मुहूर्त कौन सा होगा, कोई जगह कोई दिशा देखता है वास्तुशास्त्र के आधार पर कि इस दिशा में करें कि इस दिशा में घर बनाएं, दरवाज़ा इस दिशा में बनाएं, रसोई इस दिशा में बनाएं, इनका कोई मतलब नहीं है, उसका कोई अर्थ ही नहीं, ये सब व्यर्थ है। परमात्मा के बनाए गए दसों दिशा है, परमात्मा के बनाए गए सभी मुहूर्त हैं, 24 घंटे परमात्मा ने बनाए हैं, संपूर्ण समय दिन से लेकर के रात, रात से लेकर के दिन, सब परमात्मा के द्वारा बनाया हुआ है। तो फिर ये मुहूर्त अच्छा, ये मुहूर्त बुरा कैसे हो सकता है? हाँ, किसी चीज़ का संयोग हो सकता है और संयोग को ही वास्तविकता मान लेना ये बुद्धिमत्ता नहीं है। एक बार क्या हुआ, मैं सत्य घटना सुनाता हूँ आप सबको कि जब हम इंटर की परीक्षा दे रहे थे तो हमें एक आचार्य जी थे, एक गुरु जी थे, वो अंग्रेजी पढ़ाने आया करते थे। तो उनके साथ घटी एक घटना है। Sarsawa के पास में ही एक गांव है, आप सब जानते होंगे, माजरी कला या उससे थोड़ा सा दूर। तो वो गुरुजी हमें पढ़ा करके वापस जा रहे थे, तो उन्होंने देखा कि उस घर में एक गरीब, उस गांव में एक गरीब महिला का घर है, गुरुजी के गांव में। तो उस गरीब महिला के घर में कुछ चहल पहल हो रही है। वहाँ पे वैसे अमूमन कोई आता नहीं था उनके घर में। उन्होंने देखा कि आज कुछ हो रहा है, तो कौतूहलवश, जिज्ञासावश वो गए। वहाँ जा कर के देखा तो पता चला कि पंडित जी आए हुए हैं और पंडित जी पूजा करवा रहे हैं। पूजा क्यों करवा रहे हैं? उन्होंने उस माता को पूछ लिया कि क्या हो रहा है। तो माता ने कहा कि हमें ट्यूबवेल बनाना था, मतलब ट्यूबवेल बनाने के लिए जगह देखनी थी, ज़मीन देखनी थी। तो पंडित जी को बुलाया था कि ये बता दें कि कौन सी जगह पर खुदाई करें तो सही से अच्छा पानी निकलेगा। तो गुरुजी ने कहा कि अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, तूने किया, अब अभी तो मना नहीं कर सकते, आधा काम हो चुका है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा मेरे कंट्रोल में रहने दे। तो पंडित जी के लिए खीर बनाया हुआ था, उस माता ने खीर बनाई थी, खीर में चीनी डालने वाली थी। तो गुरुजी ने कहा कि नहीं, अभी चीनी मत डाल, तू खीर बनने दे, चीनी मत डाल। खीर बना दिया। तो गुरुजी ने क्या किया कि अच्छा ये खीर जो है ना पंडित जी को मैं दूंगा अपने हाथ से। उन्होंने पहले दो चम्मच चीनी डाली, ऊपर से खीर डाली और खीर डाल करके पंडित जी के सामने ले जाके रख दिया। अब पंडित जी ने एक चम्मच खीर जैसे ही चखी तो चखने के बाद उस माता को कहने लगे कि बहन तूने चीनी नहीं डाला खीर में, क्योंकि अभी तो घोला नहीं था ना चीनी। तो अब गुरुजी ने उठाया डंडा और बोलते हैं कि तू अभी ये एक इंच भी नहीं है, खीर के एक इंच नीचे चीनी रखी हुई है और तुझे ये दिखाई नहीं पड़ रहा है, और जमीन में कितने फुट नीचे पानी है वो तुझे कैसे दिखाई पड़ा।
तो आडंबर इस तरह से चलता है। इसी तरह से कभी लोग कहते हैं कि बिल्ली रास्ता काट लेती है तो हमारा काम नहीं हो पाता है। कभी छींक का बहाना मार देते हैं, कभी कहते हैं कि फलाने दिन में किसी को ये वस्तु नहीं देनी चाहिए, फलाने दिन में बाल नहीं काटने चाहिए, फलाने दिन में नाखून नहीं काटने चाहिए, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। ऐसे आडंबर की शुरुआत कैसे होती है कि एक गांव में एक विधवा स्त्री थी और उसके लड़के का विवाह होना था। अब माता और पुत्र ही रहा करते थे। गांव वाले गांव में आते तो हैं लोग मदद करने के लिए, लेकिन जिम्मेदारी कोई दूस, किसी दूसरे को दिया नहीं जा सकता है। अब विवाह के लिए बारात बारातियों को जाना था, सभी बाराती गए। माँ ने सोचा कि मैं अकेली कहाँ कहाँ पर देखूँ, उस घर में एक बिल्ली पाली हुई थी। तो उसने क्या किया कि एक बांस का एक टोकरा होता है पूर्वोत्तर भारत में, तो बांस के टोकरे से उस बिल्ली को ढक दिया और ऊपर से पत्थर, भारी भरकम पत्थर रख दिया ताकि बिल्ली बाहर निकल करके इधर उधर घूम करके मिठाई को जूठा ना करे। उसने ऐसा किया। अब बाराती लौट करके आए, शादी संपूर्ण, सब लोग गए। अगले दिन सुबह उस माता को याद आया कि अरे मैंने तो बिल्ली को ढक दिया था, अब तक खोला नहीं। तो उसने, अब क्योंकि बहू आई है ना, तो वो तो बहू से ही काम कराएगी, तो माता ने कहा कि बहू कल शादी थी इसलिए बिल्ली को हमने टोकरे में बंद करके रखा था, ढक करके उसको खोल दे। बहू गई, पत्थर हटाया, टोकरी खोला, बिल्ली रफू चक्कर। अब इसके बाद साल दर साल बीते, 25-30 साल के बाद में अब वो जो बहू आई थी पहले, उसके बेटे की शादी होनी थी। अब बेटे की शादी के लिए सारी तैयारी तो कर ली, लेकिन घर में बिल्ली थी नहीं। अब लेकिन उसको ऐसा लगा कि इस घर का नियम है कि शादी के दिन में बिल्ली को टोकरी के नीचे डालना अनिवार्य है। अब उस घर में बिल्ली नहीं थी, पूरे गांव में कोई बिल्ली नहीं पालता था। वो दूसरे गांव में गई और दूसरे गांव में जाकर के बिल्ली उधार मांग करके लेके आई, टोकरी के नीचे डाला, पत्थर से ढका, उसके बाद में बारातियों को रवाना किया कि अब शुभ होगा। अगले दिन फिर से जो नई बहू आई है उसको बोला कि कल शादी थी इसलिए बिल्ली को ढका था, तू खोल दे। ऐसा करते करते अब परंपरा चल पड़ी। किसी को पता ही नहीं कि ये हो क्यों रहा है, घर वालों को पता ही नहीं कि बिल्ली को ढकने की परंपरा कहाँ से आई, लेकिन ये परंपरा ऐसे आई और यहाँ से शुरू हो गया। तो इसी तरह के सारे आडंबर होते हैं। अब वैसे ही आडंबर के क्रम में एक ये, ये भी आडंबर है मुहूर्त निकालना। अब एक मुहूर्त निकाला गिन करके, और हरिदास जी ने ये दिन तय किया कि देवचंद्र जी की देवचंद्र जी को इस दिन दीक्षा देना है। उधर मतु मेहता और कुंवर बाई ये सोच रहे हैं कि देवचंद्र जी को अगर विवाह के बंधन में डाल दिया जाए तो शायद ये थोड़ा सा माया में रहेंगे और अगर ये माया में फंस गए तो बुढ़ापे में हमारी सेवा करेंगे। तो उन्होंने भी एक किसी से मुहूर्त निकलवाया और वो मुहूर्त भी उसी दिन का निकला। सोचिए, इस प्रसंग से भी हमें ये सिखापन मिल सकता है कि आडंबर कहाँ तक सत्य है। अगर वही मुहूर्त देवचंद्र जी के लिए एक व्यक्ति तो निकाल रहा है शादी के लिए और दूसरा निकाल रहा है मुंडन करने के लिए, मतलब आध्यात्मिक दिशा में जाने के लिए, तो दोनों में सीधे सीधे विरोधाभास दिख रहा है। तो अब इस तरह से विवाह और दीक्षा दोनों का मुहूर्त निकला है। देवचंद्र जी को हरिदास जी ने कहा कि तुम्हें भद्र वेश धारण करना पड़ेगा। भद्र वेश का मतलब सिर मुंडवा करके और फिर एक साधु का सन्यासी का जैसा वेश धारण करके जाना है। भद्र वेश धारण किया क्योंकि देवचंद्र जी को घर में क्या योजना चल रही है इस बात की भनक ही नहीं है। उन्होंने तो सिर मुंडवाया, हरिदास जी के पास गए और हरिदास जी के पास जाकर के दीक्षा लेने के लिए वो तैयार हुए। दीक्षा देने से पहले हरिदास जी ने पूछा कि तुमने पहले किसी और से मंत्र तो नहीं लिया है? उन्होंने कहा कि हाँ, मैंने सन्यासियों से मंत्र लिया था। तो हरिदास जी ने कहा कि तुम ऐसा करो कि कागज़ में वो मंत्र लिख करके उसको आटे के साथ में गूंथ करके रोटी बना दो और वो रोटी किसी सन्यासी को दे दो, जिस संप्रदाय के लोगों से तुमने दीक्षा ली है उनको दे दो, तो वो वापस चला जाएगा, वो मंत्र, वो दीक्षा वाला मंत्र वापस चला जाएगा। और सोचिए कितनी नादानी है, लेकिन परंपरा चली आ रही है। हरिदास जी ने भी बिना सोचे उस परंपरा का वहन किया और उनको यह आदेश दे दिया। अब वैसा तो होना नहीं है। एक बोलचाल की भाषा में सब लोग ये श्लोक बोलते हैं, न चोरा हार्यम न राजहार्यम न भ्राति भाज्यम न भारकारी, व्यय कृते वर्धते एव नित्यम विद्याधनम सर्वधन प्रधानम। मतलब विद्या ऐसा धन है जिसको खर्च करने पर और बढ़ता जाता है। लोग किसी चीज को याद करना होता है तो क्या करते हैं? सामान्य रूप से किसी व्यक्ति को याद करना होता है तो या तो रटते हैं या तो लिखते हैं। किसी चीज को लिखना तो और अधिक दृढ़तापूर्वक याद करने की एक कसौटी है और उसको भूलने के लिए प्रयोग किया जा रहा है। ये कैसा आडंबर। देवचंद्र जी को यह आदेश दिया तो देवचंद्र जी कहते हैं कि गुरुवर, आप जो मंत्र दे रहे हैं, अगर उस मंत्र की शक्ति अधिक होगी, आपका मंत्र अधिक महान होगा, तो पहले वाला मंत्र अपने आप ही चला जाएगा, मैं अपने आप ही भूल जाऊंगा। और अगर आपके मंत्र में शक्ति नहीं है तो वो मंत्र मैं नहीं भूल सकता। इसलिए दोनों अवस्था में मंत्र लिख करके वो रोटी बना करके देने का कोई औचित्य नहीं है।
तो हरिदास जी ने सोचा कि मेरा जो शिष्य बनने जा रहा है इसकी तो सोच भी बुद्धिमत्ता वाली है। तो वो इस बात से प्रसन्न हुए और उन्होंने श्री देवचंद्र जी को एक दीक्षा मंत्र दिया, भजमन श्री वृंदावन कुंज बिहारी नित्य विलास। और ऐसा ये मंत्र देते हुए कहा कि यह राखो तुम दिल में सुमरो कर विश्वास। इस मंत्र को तुम हृदय में रखना और विश्वास पूर्वक इस मंत्र का स्मरण करना। अब वहां से गुरु जी से दीक्षा लेकर के जैसे ही घर पहुंचे, घर में तो देवचंद्र जी के विवाह की तैयारी चल रही है, क्योंकि घर वाले सोच रहे हैं कि विवाह में अगर डाल देंगे तो क्या होगा। विवाह शब्द का अर्थ होता है वि उपसर्ग पूर्वक वह धातु से विवाह शब्द बना है। वि विशेष रूप से, वह मतलब वहन करना, ढोना। इस अर्थ को हम दोनों रूपों में प्रयोग कर सकते हैं, सकारात्मक और नकारात्मक। अगर नकारात्मक रूप में देखें, जो कि अमूमन होता है कि इस बंधन में पड़ने के बाद में हमें सिर्फ बोझा ही ढोना पड़ता है, घर की जिम्मेवारी ही ढोनी पड़ती है। इसलिए विवह मतलब वहन करना या बोझा ढोना है, ये नकारात्मक अर्थ जो कि वास्तव में अधिकांश लोगों में घटित होती है। लेकिन अगर इसको हम आध्यात्मिकता से जोड़ करके सकारात्मक रूप में लें तो उपनिषद में तीन प्रकार की अग्नि का वर्णन है, त्रिनाचिकेत अग्नि का वर्णन है, जिसमें गृहस्थ आश्रम को एक ऐसा आश्रम बताया गया है जो कि ब्रह्मचारी आश्रम और संन्यास आश्रम के बीच की कड़ी बनती है। गृहस्थ आश्रम एक ऐसा आश्रम है जो ब्रह्मचारी आश्रम का भी पालन करता है, पालन पोषण करता है, क्योंकि ब्रह्मचारी आश्रम का मतलब जो बालक गुरुकुल में जाकर के शिक्षा ले रहे हैं, तो उन शिक्षार्थियों का भरण पोषण, उनके लिए अनाज कहाँ से आता है? प्राचीन काल में विद्यार्थी गुरुकुल में जो पढ़ने जाते थे वो भिक्षा मांगने जाते थे, तो भिक्षा के लिए भी तो कोई कमा करके रखेगा तभी तो देगा। तो गृहस्थी वो भिक्षा की व्यवस्था करते थे, और जो सन्यासी होते हैं, सन्यासी की भी व्यवस्था भिक्षा के माध्यम से ही होती है, तो उनकी व्यवस्था भी गृहस्थी करते हैं। तो गृहस्थियों के ऊपर दो तरह का बोझा होता था, दो तरह का, दो तरह की जिम्मेदारी होती थी, दो तरह का उत्तरदायित्व होता था कि उन्हें अपने परिवार का भी भरण पोषण करना है, परमात्मा का ध्यान भी करना है। क्योंकि पहले गुरुकुल में जाते थे तो ये प्रतिज्ञा दिलवाई जाती थी कि संपूर्ण जीवन, चाहे किसी भी अवस्था में जाए, किसी भी आश्रम में जाए, स्वाध्याय को नहीं छोड़ना है, संध्या को, ध्यान को नहीं छोड़ना है। बाकी सारे काम होते रहेंगे, लेकिन स्वाध्याय और ध्यान की प्रवृत्ति नहीं छूटनी चाहिए, ये प्रतिज्ञा दिलवाई जाती थी। तो अपनी आध्यात्मिक उन्नति भी करनी है गृहस्थ आश्रम में रहते हुए, उस संस्कार को भी कायम रखना है ताकि संन्यास आश्रम में जाकर के फिर से शुरू करने की आवश्यकता ना पड़े। मान लीजिए उदाहरण के लिए यहाँ पर अधिकांश विद्यार्थी बैठे हैं, आप विद्यार्थियों को एक महीने तक कक्षा न ली जाए तो आगे फिर से पिछली पाठ को याद कराने में दो महीना और परिश्रम करना पड़ेगा। तो अगर 25 साल का कम से कम गृहस्थ आश्रम होता है, 25 साल के गृहस्थ आश्रम में ध्यान इत्यादि संध्या इत्यादि ना करें तो सन्यासी तो वो कभी बन ही नहीं सकता। कैसे बनेगा? संस्कार ही नहीं बनेंगे। तो इसीलिए गृहस्थ आश्रम के ऊपर ये दोहरी जिम्मेदारी होती थी, एक अपनी आध्यात्मिक उन्नति और भौतिक उन्नति करने का, परिवार का पालन पोषण करने का, और दूसरी वानप्रस्थ संन्यास आश्रम और ब्रह्मचारी आश्रम का पालन पोषण करने का। इसलिए हमारे धर्म ग्रंथ या उपनिषद इत्यादि गृहस्थी गृहस्थियों के लिए एक तरह का छूट भी प्रदान करते हैं कि कोई सन्यासी व्यक्ति तीन घंटा ध्यान करके जितना फल प्राप्त करता है उतना फल कोई गृहस्थी एक घंटा ध्यान करके भी प्राप्त कर सकता है, क्योंकि वह साथ में सारी जिम्मेदारी को निभा रहा है। अगर इस तरह से गृहस्थ आश्रम में विवाह का अर्थ लगाया जाए तो ठीक है, अन्यथा विवाह वास्तव में बोझा ढोना ही रह जाता है। और देवचंद्र जी के माता-पिता भी यही चाहते थे कि देवचंद्र जी भी उस बोझा ढोने वाले अथवा कोल्हू के बैल की तरह बने रहें और हमारे इर्द गिर्द ही पूरे जीवन घूमते रहें, इसलिए देवचंद्र जी का वो विवाह कराना चाहते हैं। लेकिन अब उन्होंने देखा कि जिस सिर में पगड़ी बननी है उस सिर का तो मुंडन हुआ पड़ा है। तो उन्होंने, पिताजी ने डांटना शुरू किया, पहले रोए धो करके, पीट करके, खींच करके देवचंद्र जी को कहा, लेकिन अब कोई चारा नहीं था, क्योंकि कितना भी रोए अब कटा हुआ बाल, जैसे नाक कटी हुई वापस नहीं आनी थी, तो कटे हुए बाल वापस कैसे आते। जैसे तैसे पगड़ी बांधी और जैसे तैसे विवाह हुआ लीलबाई नाम की कन्या के साथ में। अब उसके बाद अब देवचंद्र जी प्रवेश कर चुके हैं गृहस्थ आश्रम में, लेकिन गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करने के बाद भी उनकी दिनचर्या में किसी भी तरह का परिवर्तन नहीं। अभी वो गृहस्थ का सुख नहीं भोग रहे हैं, अभी आध्यात्मिक स्वाद में अथवा आध्यात्मिक रस में ही वो इतना डूबे हुए हैं कि अभी उन्हें संसार की, की कोई भी सुख उनको अभी लुभा नहीं रही है। तो किस तरह से देवचंद्र जी ने आगे अपनी आध्यात्मिक यात्रा को निरंतर रखा, कैसे हरिदास जी की सेवा करते रहे, कल की चर्चा में हम सुनेंगे कि किस तरह से ध्यान की अवस्था में उनको कृष्ण जी का दर्शन होता है, अर्थात राज्य ने दूस, जो दूसरी बार दर्शन दिया कैसे दिया और उस दर्शन देने से पहले भूमिका कैसे बधी और दर्शन होने के बाद देवचंद्र जी की अवस्था कैसी हुई, क्या अंतर आया, इसकी चर्चा सुनेंगे हम कल। अब समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए। ऐसे में ब्याह हुआ, खटपट नित होई, श्री देवचंद्र जी हरिदास जी की सेवा करत है सोई, सेवा करत है। बोलो श्री प्राणनाथ प्यार, बोलो श्री Satguru महाराज प्रणाम।